तो हेलो एवरीवन रादे रादे आज मैं आप लोगों के इंडियस 36 और इंडियस 105 इन दोनों की concept डिटेल में कवर करवाने वाला हूं यह दोनों ही इंडियस बहुत आसान एंडियस हैं एक बार अपने इंके concept detail में cover कर लेंगे तो आप इनके questions बहुत आराम से tackle कर सकते हैं कहीं कोई आपको दिक्कत नहीं आने वाली है सबसे पहले अपने श्टार्ट करते हैं अपना इंडिया इंपेर्मेंट का मतलब क्या है इंपेर्मेंट का मतलब होता है किसी चीज की वैल्यू में गिरावट आना यानि Assets की value में गिरावट आना Assets की value में decline होना Assets की value आपको लग रहा है गिरी है आपके Assets की value में कोई कमी आई है तो उसे आप अपनी wix में kis तरीके से record करोगे बस उसके बारे में यह इंडियास बात करेगा तो अब आपके सामने दो question आ सकते हैं कि एक तो यहां कोड करने की बात करें तो यह दोनों चीजों का आंसवर में आपको दे देता हूं जो कि आपको इस इंडेस का समझने में हेल्प करेगा कि यह एप्लिकेबल कहा होता है क्योंकि बहुत से इंडेस को कर लेते हैं एक्जाम भी दे आते हैं पर प्रैक्टिकल इंडेस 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 रिकॉर्ड करने के बात कर रहा है स्फ चार सेट पर लगेगा आपके माइड में सबसे पहली चीज़तों यह फिट हो जानी चीए इन चार अर्सेट के सामने जो मैंने यहां पर लिख्ण हुए हैं इन चार असेट के अलावा किसी भी असेट पर यह चलती है इंवेश्मेंट प्रोपर्टी एस पर इंडियास 40 और गुडविल अक्वाइड इन बिजनस कॉमिनेशन इस पर इंडियास 103 गुडविल होती तो इंडियास 109 लगता था तो इंडियास 109 में हम ओल्रेडी पढ़ चुके हैं कि फाइनिशल असेट्स पर इंपेर्मेंट कैसे होगा इंडियास 109 में वहां पर रीजन बताता हूं क्यों करते थे तो यहां पर आपको रीजन समझ में आयागा जब मैं एक्स्प्लेन करूंगा कि फाइनिशल असेट में एक्जांपल मानेजिए मैंने किसी को लोन दिया वन लेक रूपीज का तो मेरी फाइनिशल असेट है लेकिर आप मुझे एक पर्टिकुलर दिन को लग रहा है कि यार जिस बंदे को मैंने वन लेक का लोन दिया तो न उससे उनली 90,000 रूपीज ही अंगर परफिजेंट की तरह बना देता था इंडियास नाइस नीचन कर लेता था इसके अलावा सब्सक्राइब है बिल्कुल एक और असेट बची इन वेंट्री जो है ना उसका इंपेर्मेंट भी रेस्पेक्टिव इंडियास इंडियास टू में पढ़ा हुए इंडिया के नाम से नहीं पढ़ा पर उसका इंपेर्मेंट हम ओल्रेडी पढ़ चुके कैसे एक इक्जामपल से याद दिलाता हूं इंडियस्टु में हमने पढ़ा था कि इंवेंट्री को आपको कोस्ट और एनर्वी विचेवर इंवेंट्री ती जिसकी एनर्वी मुझे नजर आ रह सब्सक्राइक लें पर आपको क्षिकोंपलों रहा हूं आपको बाद में बता आप बहाँ आप आपको बताओंगा समझ नहीं आएगा तो यह सिर्फ चाल असेट जिस पर इंडिया स्ट्राटिस लगेगा आपको यह कलियर होना चाहिए यह यह इन यह सैट की वैल्यू में गिरावाट आती है तो उस पर आपको इंडिया स्ट्राटिस की अकॉडिंग अकाउंटिंग करने पड़ेगी तो अब गिरावाट कोन सी गिरावाट गिरावाट आएगी तो कैसे आएगी तो उसका रीजन वही है जो अभी मैंने दिया फाइनेशल असेट यह सब वाला एक्जामपल आपका जो बेसिक कंसेप्ट है ना जो फंडमेंटल प्रिंसिपल अक असेट के लिए अप्रोच पर चलते हो कि यार उससे आपको लग रहा है कम वैनिफिट ले पाओगे कम रिकावर कर पाओगे तो वही चीज़ एंपेर्मेंट उसे ही हम इंपेर्मेंट का नाम देते हैं तो इन चार असेट्स पेंपेर्मेंट होगा अब किस वज़े से वैल में एक लैप्टॉप आ रहा है जो मैंने एडवांश टेकनोलोजी का खरीदा हुआ था पहले और देप्रेशिचन लग लगके आज की दिन वह बुक्स में फोर लैक रुपीज का कैनिंग अमांट दिख रहा है मेरी बुक्स के अंदर आज की दिन मार्केट में एक नया लैप्टॉप कंपनी ने अनौंस कर दिया जिस कंपनी का मैंने लैप्टॉप खरीदा हुआ था उससे भी जाद है एडवांश टेकनोलोजी का जो मेरे पास है और वह मार्केट में आपको उनली मान लीजे कि थ्री लैक रुपीज में मिल र वर्थ है उसकी फोर लेक की वैल्यू दिखाई दे रही है पर वह वर्थ नहीं आपको साफ पता चल रहा है लोग मार्केट में नया लप्टॉप थ्री लैक में खरी सकते हैं तो इसकी वर्थ थोड़ी ना फोर लैक तो यहनी इसकी वैल्यू में गिरावट आ चुकी है यह शिग्रेट बनाना बैन कर दिया हों कोई कंपनी नहीं बना सकती सेल कर सकती लीगल नहीं है तो जैसे यह अनौंसमेंट होई आप बताओ मैं बना पाऊंगा तो यह मशीन से कोई बैनिफिट लेपाऊंगा नहीं और नहीं इस मशीन को कोई और खरिदार भी मिलने वाला या बनाने ही कंट्री में इस मेशन का लोग करेंगे अब बना सकते हैं अब बात करें तो सब लीगल पॉइंट ऑफ इसे मशीन को लेकर करेगा भी क्या यानि इस मशीन की वैल्यू में गिरावाट आ इसके अलावार असेट में आने की वज़े से आपकी वैल्यू गिरती है एक्जाम पर समझी मान लीजे मेरे बिद्स में ट्रक्स हैं जो मेरे पीपी के अंदर आ रहे हैं क्योंकि उन ट्रक्स से मैंना अपना जो गुर्स हैं वह डिलीवर करवाता हूं वालग अलग जगह पर म मेरे फैक्टरी राजस्तान में मैं ट्रक में माल लोड करता हूं एक बार में 100 तन माल लोड हो जाता है फिर मैं उसी ट्रक से माल महराश गुजरा साउट इंडिया में तमिल नाडू करनाटक सब जगह भी ज़गा एक बार क्या हूए यह ट्रक जो है ना इसका करता है इसके बाद पहले इंडिया तक भी बेज देता था अब इस ट्रक में ज्यादा राजस्तार में पूरा डिलीवर कर वादू यह महराश गुजरात तक इस ट्रक को भेज सकता हूं सामान डिलीवर के लिए अगर इसको इससे आगे भेजूगा तो ट्रक रस्त में के लिए पाओगे कि इसका फिजिकल डेमेज हो चुका है तो इन सब रिजन की वज़े से एक्षार के लिए बहुत आसान होता है यह सिर्फ मैंने बताया है कि आपको किस चीज की बता रहा है क्योंकि बहुत इसको पता ही नहीं होता ठीक है तो यह इसका एक आवराल जो इं ही नहीं होता और वो इसको कंफ्यूस करते रहते हैं क्या बाते हैं वो दो तीन चीजे में क्लैरिफाइब कर दो एक तो जब मैं यहां बोल रहा हूं कि आप असेट से कितना रिकवर करोगे उसके लोवर पर दिखाना है तो सब इतना सही करना है तो रेस्पेक्टिव इंड ढ़ी हुई है क्यisten क्या आपको सब्सेरने पडेटें लिकता है कि हार Mm नोपा बढ़े हो चाहते ह्ते हैं और बात गया को यह वेड़े पर जाते हैं योग मेंने क्योंगे कोई बात नहीं एक चीज़ तो यह दूसरा कुछ लोगों के मन में जो सबसे बड़ा इंपर्टेंट डाउट आता है इंपेर्मेंट को लेके कि इंपेर्मेंट क्या है वो लोग इसे की वैल्यू को फेर वैल्यू पर दिखा रहा हूं तो मालों कि यह 30 वैल्यू गिरी होगी तो फेर वैल्यू में आपको इंपेर्मेंट में फर्क क्या है तो उसका फर्क मैं आपको किलियर बताने जा रहा हूं सुन लेना इंवेस्मेंट प्रपर्ट उर गुडविल में कौँ सा यह रिवैल्यूशन अलाव नहीं है और इन्डिएस वंट्री के अकोडिंग जिस्वेलू पर रिकोर्ड गर्ल्यू जैसा पुछ होता ही नहीं तो सर इन दोनों असेट पे तो रिवैल्यूशन करीश जीं नहीं सकता पॉसिबल ही नहीं है रेस्पेक्टिव इंडेस के अकॉर्डिंग यह सिर्फ कॉस्ट पर दिखती है तो इन में तो हो सकता ना इंपेर्मेंट वैल्यू के रहाँ सफिन इन तो रिकॉर्ड हो सकता है इन दोनों असेट पे इन्वेश्मेंट प्रोपटी और गुडविल पे इ दिखाना है आलों कोई कमपणी कोश्ट मोडल्य पर धाली दिखाना है तो इसकी तो गिराबाट आई सकती है ला वन्हां नहीं लगेगा तो यह भी गलाता है तो भी इंडेस 36 लग सकते हैं तो भी इंडेस 36 लगेगा और कैसे लगेगा क्यों लगेगा उसका रीजन मैं भी नहीं दूँगा वह बात में दूँगा तभी समझाएगा आगे पढ़ाने के बाद ठीक है यानि इन चारों से पर हर केस में इंपेर्मेंट लगेगा एक थोड़ा सा दिफ्रेंस तो भी बताता हूं देखो जब रिवेल्यूशन मोडल पर दिखाओगे ना मानलों आप अपनी पीपी को तो रिवेल्यूशन मोडल में अपवार्ड और डाउनवार्ड दोनों ब बात करोगे कभी अगर एक वेल्यू बढ़ रही होगे ना तो रिकॉर्ड मत कर देना मना फिर आप बेवकूफी कर रहे हो जब इंडेस का नाम ही है गिरावट को रिकॉर्ड करना तो आप गेन तो कभी रिकॉर्ड करना ही नहीं आपको आप अपनी एसेट को एक ऐसा अगेगा वह भी थोड़ी देर बाद आपको बता तो यह था इस इंडेस का इंट्रोडक्शन में को लगता है कि इसमें आपको पूरी क्लैरिटी मिल गई होगी कि कब लगता यह सबसे इंपोर्टेंट चीज वही होती है प्रैक्टिकल लाइफ के लिए एक्जाम के लिए अब एक्जाम वाला पार्ट स्टार्ट करते हैं टॉपिक के लिए उसके लिए मापको चार इस्टेप्स का प्रोसिजर देने वालो यह चार आप याद कर लो आपका स्वा वाले स्टेप्स हैं मतलब कोई अगर बच्चा इस डारेक्ट नोट्स को भी पढ़ लेगा ना तो तो वह भी गलत नहीं कर सकता इतने स्टेप्स मैंने बना के दिया है आपको मोडियूल इंडेस में कुछ यह स्टेप्स अगरा कुछ नहीं मिलने वाले वहां तो पता नहीं बस पैराग्राफ में लिख हुए और नहीं कोई और बुक में यह सिर्फ मैं बना के देता हूं आप मुझे इस पर इंडेस 36 लगाना है तो इंडेस 36 यानी इंपेर्मेंट को रिकोर्ड करो अरे भाई पहले चेक तो करो इंपेर्मेंट है की नहीं है तो पहले आप इंपेर्मेंट टेस्टिंग करो कि यह सेट इंपेर हुई है की नहीं हुई तो तो वो कैसे करेंगे वह को सब्सक्राइब करें और हैं कि यह डिए आपको क्या करना है करें लाइब करेंगे इतना बंगलेटिशन इंपेर्मेंट लॉस वान एकंगाइब सबवरेबल लुट्वन टैंटी अपने पता कर दिया है वह तो फोड़ी देर रहें बात करेंगे अभी इतना समझ आप यह पर इतना कर सकते साफ पता चल रहा है तो यहां पर इसा होता कर सकते हैं लेकिन रिकावर ज्यादा कर सकते हैं तो वैल्यू पर यह बढ़ाने की बाद नी करते हैं इंडिया साब बूल जाओ पस यह इंडेस काम ही complete आगे कोई स्टेफ लगेगा ही नहीं कोई अकाउंटिंग नहीं होगी कोई गिरावटी नहीं है ना वैल्यू बढ़ा कब सकते हैं को उस असेट का आगे जाओ इंपैरionennt निकालो पता चल गया कि के करने के लिए को दिमागाना पड़ेगा कि इना अधonn Freud कि उस्टतर आऊँ सभाटे किन्म है template की वैलू करoya है तो बस यह गिरावट है इंपेर्मेंट लोस के आ गया केरिंग अमाउंट माइनस रिकवरेबल आमाउंट यह आपका स्टेप नमबर टू हो गया इंपेर्मेंट लोस यह इंडेस बसलब आप सोचो अगर लॉजिकली पढ़ते हो तो पस इतना ही इंडेस और कुछ नहीं है इसके बादे को स्टेप थी आप इंपेर्मेंट लोस पो बुक्स में रिकॉर्ड कर लो अब इस तरीके से रिकॉर्ड करने वाले वाले वह बहुत सिंपल लॉस है खर्चा आपका नुकसान लोस है तो कहां जाएगा पी अडल में तो आप यह पास करोगे आपकी एसेट की नुकसान है तो इंट्री यह पास करोगे एंपेर्मेंट लोसक डैबिट लॉसथ 10 रुप्स तर्व यह कहां जाएगा पि एंडल खर्चा पिंडल में जाता है तरह नुकसान पिंडल में लूस कर दो गया नेक्स्ट एंट्री हो जाएगी पिंडल अकाउंट यह इंपेर्म आपको समझ लेना है वह पॉइंट और बता देता हूं मान लीजिए इससेट का मैंने इंपेर्मेंट केल्कुलेट किया इससेट पर कभी मैंने रिवेल्यूशन किया था कभी और रिवेल्यूशन में बढ़ी ती तो रिवेल्यूशन सर्प्लस का बैलेंस आगया होगा इंडे इससेट के गिरावट हुए ईंपेर्मेंट लॉस हुआ है तो आप बताओ दस रूपे का लोस होय और आप बोलें पर पहले कभी वेल्यू बढ़ीती और इशेट से रिलेटेड एट रुपी इसका बैलेंस पढ़ा हुआ है तो पताओ क्या बैलेंस पढ़ा हुआ हुआ, उ होना ही नीची यह क्या बता रहा है कि अधकी वल्यू बढ़ी है जबकि आज बोल रहें कि हमसेट कि गिरी है तो फहले इस बैलेंस को खतम करूए बचा वह गाएंगे जाएगा बैलेंसिंग फिगर टू इन्पेर्मेंट लुटे ति ना रिवैलेशन लोग की आप बस वह वाली अकाउंटिंग लगाने बस वह गानी बस वह वह बात में बताऊंगा कैसे अलग है समझ में आई बात तो बस यहीं लिगा इंपेर्मेंट लॉस को जनरली पेंडल में रिकॉर्ड करोगे कंप्लीट पस यह स्टेप नंबर क्यों कि यह बात करेंगा आपने इंपेर्मेंट कर लिया तो इस रूपीस की रुपीस की बुक्स में आस्टीशा और क्या आपने कम किया तो यहां पर देखो वैलन्स से कम क्या तो इंपरमेंट आमाउंट घरिंड इंपरेंट आया यह आप अपने असेट को रिकवरेबल रहे मौन पर तो लिया है अगे टिकेंट पर आगे इन किस पे लगेगा इस रिवाइश्ट के इंपरेंग चाहिए तो बुक्स में लगेगा इस नहीं अमाउंट पर लगेगा ना यह सब बाते आप उल्रेडी इंडिये 16 में सीख चुकियों तो वही वाली चीज़ है इतने कुछ स्पेशल था नहीं हो गया आपका इंपेर्मेंट लॉस अन इंडिविजुल असेट का टॉपिक कम्प्लीट अब कुछ नोट हैं जो अपना और सीख लेते हैं तो इसका पूरा पार्ट अपका कम्प्लीट हो जाएगा यह नोट सो देख लिए जब युप सबसे नोट है इंपेर्मेंट टेस्टिंग करोगे कब मैंने बोला कि सबसे पहले से इंप्यर्मेंट टेस्टिंग करना को कंपेर करना करें कोई मंत्सी करें क्वाटर यहांफीय यह याफ्यली या एनुड कब करें तो क्यूंकि कोई duration होनी ची न या फिर ऐसा हो कि म तो एक ताइम डूरेशन ने बता ही कि कब आपको इंपेर्मेंट के टेस्टिंग करने रोज रोज करने नहीं करना कब करना इंडेस ने बोला यह पूरा पॉइंट बिल्कुल काम का निया इसलिए फटाफट से बता रहा हूं अगर आपकी इंतेंजीवल असेट लोटाइज नहीं करने वाले है याई एसी इंतेंजीवल असेट आपकी बुख्स में आ रही है जिसको कभी आमोटाइज कर ही नहीं सकते तो इसमें फिर आपको इंपर्मेंट्स कर्ण में ऑन्यकरन करना है करना है कि इंपेर्मेंट हुआ है क्यों कि या कभी अमोर्टाइज होनी नहीं तो या वह सेट अगर आप कुछ भी नहीं करोगे तो हमीशन सेम वेल्यू पर ग्रोग सेम वेल्यू पर बुक्स में दिखेगी तो यह उसकी एसेट की वेल्यू कि गिरावट हो गई तो आपको प इंपेर्मेंट टेस्टिंग जभी करनी है जब आपको कोई इंडिकेशन नजर आए कि इसेट की वेल्यू में गिरावट हुए इंडिकेशन यानि आपको कोई इशारा नजर आए तो आप सोस्ते नों चीज पर वर्किंग करना चालू करते हो ठीक है आपको क्लास में बैठ चेक करो आप कि मेरे अंदर इंपेर्मेंट है कि नहीं है तो असेट जो इंडिकेशन कैसे देगी वही है जो मैंने आपको इस टार्टिंग में बताया इंपेर्मेंट कब होता है तीन रीजन कोई टेकनोलोजिकल एंवार्मेंट में चेंज आया है उससे रिलेटिड तो लाइक कारणा आप एक बार मांनलो बस आपकितना कर सकते को केलकुलेट करना भी सीखेंगे ता वही सीखना आपको जित्या लोग तक्युक्यूंग अब कर सकते हो इस disci International कितना कर सकते हो मैंने इसको वेस्ट कर सकता हूँ किसी बता हूँ किसी असे बहुत करोगे अपकी दिमाग में सबसे पहला पुइंट आगolé करो वह सब्सक्राशत को बैच दो थे पेसा मिलता है और भिल्कूल जो पैसा मिलता है ने movies इंडेस की लेंग्वेज में जो बहुत बार ओल्रेटी अपने बहुत इंडेस में डिसकस कर लिया तो ज्यादा डिसकस डिटेल में करने की ज़रुवत है नहीं इंडेस वनवन सीक्वाडिंग मार्केट में बेचो तो यह पैसा मिल जाएगा लैस कॉस्ट तो सेल का मतलब है ट्रांजेक्शन को इसको बेचिते वक्त क्या खर्चे होंगे हो सकता है सैट को बेचने के लिए आपको कुछ डिस्मेंटल करने पड़े यह मशीन ऐसी है कि जमी करो क्योंकि बेचने पर मानलों आपको 100 रुपीज मिलने वाले और टैन रुपीज का आपका यह सब खर्चाने वाला है सेलिंग कोश्ट तो सैलिंग कोश्ट अटाओं नेट तो 90 रुपीज ही मिलेगा यही पैसा रिकवर होगा जिसे आप फिर वेल्यू लेस्ट कोश्ट सेल बोलते हैं यह पैसा रिकवर करोगे किसी असेट से यह होगा रिकवरेबल अमांट और क्या हो सकता है यह तो होगा इसके लावा एक और चीज हो सकती है एक और तरीका है जिससे आप असेट से पैसा रिकवर कर सकते हो उसका एक और तरीका है वह वैल्यू इन यूस वह लिया तर्मानी जी मेरी इंडेस में जो हुई है जो रही आपने दंदा चलाने के लिए जो यह पीपे बगरा जो एसे इंडेस में चलाने के लिए वह रही है वह लेकिन अपधे सकते हैं वह आप से कितना बेनिफित में रिकावर कर सकते कैसे कि यूज़े पैसे कितना जो कैसे आ किसे पैसा आएगा और जो भी मेरे खर्चेंगे वह लेस्ट करूंगा वही मेरा वैल्यों यूज़ होता जो भी मैं डीटेल में समझाओंगा कैसे निकलेगा तो आपको समझ में आ गया डिकावरेबल अमाउंट में इतो बेच के पैसा रिकावर कर सकते हैं दूसरा उससे को बिज दिफ्रेंट आ सकते हैं इन दोनों के हाइर वहां इन दोनों में से जो भी जगाए होगा इन दोनों मेंसे जो भी ज्यादा होगा वही आपका रिकावरेबल अमाउंट होगा है जो आप सो आप हैए रूपीज घर अपरोच पर चलने की बात कर रहेते है आप शुनना तो इनका हायर आपने बोला है यहनी 90 रुपीज को रिकवरेबल अमांट मानों 100-90 यहनी 10 का इंपेर्मेंट तो यहां भी हायर को रिकवरेबल अमांट क्यों माना तो वो बिल्कुल सिंपल सा लोजिक है यह आपको दिमाग चलाओ अगर कोई थोड़ा दिमाग वाला बंदा होगा वो क्या डिसीजन लेगा आपको मैं बोलू यह मशीन है इस मशीन को अगर मैं बेचूंगा तो 85 रुपीज मिल जाएंगे और इस मशीन को अगर मैं धंदे में यूज में लूँगा तो मैं 90 रुपीज का बेनिफिट ले मिल रहा है धंदे में यूज में लेके तो फिर भी बेच के 85 कमाना चाहूंगा तो फिर मां कुछ वोली नहीं सकता वो फिर आपकी चोईस है यह इंडियस बोलेगा आप अपना जानो कुछ नहीं कर सकते आकाउंटिंग तो इसी तरीके होगी फिर उस इंसान की तो क्या ही वह इंसान तो फिर अपने आपने स्पेशल यह आदमी जो खुद अपना लोस करवा रहा है जवर्दस्ति का लोस भी नहीं करना है कहने की बात इतनी है आप समझदार आदमी हो तो आप वहां असेट को यूज में लेना चाहोगे वह वाले तरीके पैसा रिकावर करना चाह करें क्या बुल को आपके थे कांत यह याउंगे पैकिंगं कोर्ष यह सब्स्ति आप देखें कि अब देखें का से ले नियूज कैसे निकाल होगे वैल्यन्यू यानी सट को बिजन त Elena कर लोगे तो प्यूट में जो इस से मान लो बिसकेट ब्यूघ मरूह मार्केट में केश फ्लॉव जो भी आपको केश फ्लो मिलने वाले हैं इसा सट को यूज में लेने के बाद उनकी प्रेजेंट्व तो आप उसकी प्रेजन कर लोगे पीवी कर लोगे बहुत बाइड इसका बहुत सारी इंडियास में इसको डिटेल में बात करने की ज़रूत नहीं है क्योंकि केश्फ फुचर के हमें तो आज की दिन की वैल्यों निकाल नहीं तो अब सबसे पहले के पता करोगे हमें क्या मालो हमने फ्यूचर देखा तोड़ी ना कि में विच्टे में कितने बिस्कूइट मैंट्र हो जाएंगे तो आप एक्सपेक्टेशन लगाओगे ठीक है expectation से निकलते हैं expected future cash flow निकालोगे क्या क्या आएगा cash flow में इंक्लूद एक तो इस asset को continue यूज लेने से क्या cash inflow और आउटफलो होने वाले हैं आप देखो मानलो में को लगता है यार यह next five years चलने वाली है और next five years में इसे जो biscuit तो आपको मिल जागा cash flow का मांट इसके बाद जैसे यूसफुलाइफ असेट की complete होगी आपको उससेट को disposal करने पर बेचने पर नेट cash flow कुछ मिल सकता residual value जिसे बोलते हो वह भी आप consider कर लेना last year के अंदर जब भी value in use की calculation के लिए कौन से cash flow एक interest and tax expense interest का खर्चा दे रहा है फोर एक्जामपल माली जी यह मशीन थी बिस्क्यूट पैनिफेक्ट्रिंग वाली यह मशीन मैं मार्केट से खरीद के लाया कैसे खरीद के लाया के लिए मैंने लोन लिया लोन लिया उस लोन से मैं मशीन खरीद के लाया तो लोन पर मेरा interest का खर्चा जा रहा है question में दे रखाऊगा आपके मन में आएगा सन्ने बोला था cash in flow minus outflow कर देना तो interest भी खर्चा यह भी लैस कर देते तो आपका question गलत हो जाएगा इंट्रेस्ट का खर्चा less क्यों नहीं करना कोई logic है क्या बिल्कुल logic है मान लीजिए same machine मेरे पड़ोस में एक और बंदा है वो भी same business कर रहा हो वो भी same machine लेकि आया पर उसके बाद business की value नहीं निकाल रहे तो asset को क्या मतलब कि आप इसे loan से ला रहे हो किस से ला रहे हो तो interest का खर्चा आपको less नहीं करना समझ में आया अगर आप asset को बिना loan पर लेके आते तो भी same value आती cash flow generate कर पाते बस interest का खर्चा नहीं लगता तो asset की थोड़ी ना गलती थी तो इसलिए नहीं लेते ऐसे same tax expense मालों मेरे पड़ोसी पे tax free और और टेक्स चार्ज करते तो नहीं करेंगा उसकी value नहीं ज्यादा आएग और मेरी कमाएगी जबकि तो आप ऐसा भेदबाव क्यों कर रहे हो asset की घलती थोड़ी ना है अगर गवर्मेंट मेरे से टेक्स चार्ज कर रहे है तो मेरी कंडिशन से असेट की कंडिशन थोड़ी नहीं है समझ मैं इसलिए यह खर्चे कभी भी आपको इसके अलावाए एक और खर्चा होता है जो आपको कभी भी कंसेडर नहीं करना value in use के लिए cash flow expected from future improvements not yet committed मुझे लग रहा है कि या फ्यूचर में एक ऐसी आपको सपना नहीं देखना रियालिटी में जीना है आपने कमिटमेंट कर दिया कि मैं इस टेकनोलोजी को खरीदने वाला हूं आप बस सपना देख रहे हो ऐसे टेकनोलोजी आएगी उसमें मैं इन्वेस्ट करूंगा फिर मेरी है केश लोले ले तो नहीं ऐसा कभी नहीं करना आपको पी यापके आपके आपके पास कमिटमेंट्स या यह करने के लिए सर प्रीटेक्स कोश्ट ऑफ्केपिल का मतलब आपने जो पैसा उठाया हूओ कृण्दे ने अपने जहां जाए सर पैसा उठाया हूओ क्कि हम मशीन में दहुंग कि पैसा कि से आया है कि हम देख हैं पैसा कहीं से भी और सब के पार्ट है आपके ीटिव में घंट होगा तो डिसकांटिंग रट कैसी होगी तो डिसकांटिंग रेट चलता है यह वहां होता है यहां फिर भी मैं थोड़ा सा रीजन बता रहा हूं हमने देखा मशीन में पैसा चाहिए कहीं से भी लगाओ कोई मतलब नहीं होना चाहिए नहीं हम फिर कोस्ट आफ कैपिटल भी वेटेड अज़े सब की एवरेज करके लेंगे जो की प्री टैक्स होनी चाहिए क्यों क्योंक मेरी जो मशीन है वह मशीन फोरन के अंदर इस्टेबलिश और मैं इंडिया में अमेरिका में स्टेबलिश है तो उससे जो कैश्फ्लो वगेरा सब आने वाले हैं वो डोलर में आने वाले हैं तो अब ऐसे किसमें क्या करें सब कुछ नहीं तो इसक्राइब इसकांटिंग र करेंसी में है तो जिस करंसी कीक दिसकांटिंग रेत लेलो यह नि डॉलर की डिसकांटिंग रेत लेलो उससे पीव आपकी नूस आ जयाकी लेकिन वह आ हैएकी इन पर आप तो बुक्स बनाते हो रुपीज के अंदर तो सर अब आपको रुपीज में कनवर्ट करना पड़ेगा तो उसके लिए इंडियास 21 लगाओ और एक्षेंज रेट वाला इंडियास 21 क्या बोलता है आप किसी भी फोरन करेंसी के अमांट को उस दिन जो भी एक्षेंज तो आज के दिन जो भी मार्केट में डोलर और रुपीज की एक्षेंज रेट चलिए स्पोर्ट एक्षेंज रेट जैसे आप बोलते हो उससे रुपीज में कनवर्ट कर लोगी समांट को सिंपल साय फोरन कैश फ्लो है तो फोरन डिसकांटिंग रेट से पीवी करो और फिर या प्रेक्टिकल लाइफ में पता नहीं कर पारे हो फिर वेल्यू लेस कोश्ट तो सेल असेट की आपको नहीं पता कि या इस असेट को बेच के कितना मांट मिलने वाला है क्योंकि यह सैट ऐसी नहीं है जो जनरली मार्केट में बिच जाए तो ऐसे केस में आप वेल्यू पता ही नहीं कर पारे हो तो उस केस में आप यह बोलोगों कि इसका रिकवरेबल अमाउंट हम डिट्रमाइन ही नहीं कर सकते हैं से प्योंग बोलतो न फिर वेल्यू लेस कोंश्ट्टू सेल पता है तो वही इसकी रिकवरेबल अमाउंट लेकिन अगर वेल्यू इन यूज अवेलेबल नहीं है तो आप डिरेक्ली यह बोल दोगे रिकवरेबल अमाउंट पता ही नहीं कर सकते हैं फिर इंपेर्मेंट आपको इसकी फेर्वेल्यू सेवंटी तुथाओज़ आप इंपेर्मेंट लॉस निकालो केरिंग अमांट निकालो रिवाहिश वाला और सबसेक्वेंट एप्रिशेशन क्या लगेगा तो आज का केरिंग अमांट और रिकवरेबल अमांट कंपेर करो आज का कैसे आएगा तो जब करी थी वोवाल अमांट बन लेक माइनस दो साल का डेप्रिशेशन लगा तो 10 यह की उसकी अक्वाडिंग तो आज का केरिंग अमांट 80,000 रिकवरेबल अमांट कैसे आएगा वेल्यूस फेर वेल्यूस कोश्टो सेल विचेवर इसायर यानि 72,000 तो सब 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 पता चल रहा इंपेर्मेंट लोस है तो सेकेंड इंपेर्मेंट लोस दोनों का डिफरेंस 8,000 रुपी थर्ड इस्टेप में जनरल एंट्री इंपेर्मेंट लोस पे इंडल में जायेगा टू एसे तॉजल कम्प्लीट लास्ट रिवाइट करिंग अमांट कैसे आएगा बिफोर आपका कितना था इंपेर्मेंट लोस 8,000 हटा हो 72,000 अब फ्यूचर पर लगेगा इस रिवाइश्ट करिंग अमांट पर यानि थार्ड यह उन्वार्स दो साल तो जा चुकि है अब थार्ड यह से 72,000 पर लगेगा अब यूसफुल लाइफ कितनी बाकी है सब पहले 10 साल थी दो सा बॉलख या अपने सारे कोष्चन फिर अपने वह मा मुवाइच फर्वोल से अब आजेगी नेक्स टॉपिक इस इंडियास के द सब्सक्राइश है आओ देखिए अब next topic reversal of impairment loss on individual asset हमने एक asset पे impairment loss record किया future में क्या वो impairment loss हम reverse कर सकते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं तबी तो यह topic बना है तो reverse कर सकते हैं तो किस तरीके से reverse करेंगे वो आपको सीखना है क्यों कर रहे हैं reverse वो सब मैं आपको बताता हूँ अब देखिए reversal वाले को पढ़ने से पहले में एक पॉइंटर बताए तो मैंने आपको बला था कि revolution और impairment loss में कैसे differences पर भी क्यों लगेगा वह एक बार आपको clear कर दो ताकि यहां पर आपको यह topic में हमेशा के लिए clarity हो जाए पहले में वह clear कर देखिए तो अगर किसी asset को आप revolution model पर भी दिखा रहे हो तो अभी आपको इंपेर्मेंट चार्ज करना पड़ेगा देखिए डिवैल्यूशन मोडल में आप क्या करते हो asset को fair value पर दिखाते हो fair value पर और impairment के लिए सेट को किस पर दिखाना चाहते हो recoverable amount जो की fair value लेस cost to sell और value इन्यूज का higher होता है fair value में ते cost to sell का adjustment और होता है जबकि revolution model जो इंडिया 16 वगेरा में discuss होता है उसमें cost to sell transaction को उसका कोई adjustment नहीं करते डारेक्ली fair value पर दिखाते हो या fair value loss बोल दोगे और इंडिया 16 के according रिकॉर्ड कर लोगे कहीं कोई दिक्कत नहीं है अब आपका reverse caring amount क्या होगे 88 इंडिया 16 के according आप देखो आपको बताए हो है कि cost to sell जब आप asset को बेचो गे रहा हो उस पर रिकॉर्ड कर लिया revolution के according downward revolution कर दिया तो असे 88 पर फिर भी इंडिया 36 के आपकोडिंग 85 पर आनी चाहिए नहीं 3 रुपीस का और लॉस दिख रहा है इससे आप impairment loss बोलोगे समझ में आया बस यहीं चीज़ है क्योंकि आप revolution model में तिर्फ पर दिखाते हो इंडिया स्टेटिस के आप फिर वेल्यू लेस को स्टू सेल तो को स्टू सेल का तो एडजेश्मेंट यहीं पर होगा ना ठीक है और अगर मादलो वेल्यू न्यूज आ गई तो मार और भी कम हो गया फिर आप एवेल्यू इन्यूस के अक्वाडिंग उस प कर लिया तो मैंने आपको समझाया रिवाइट कर लिए यहां ता कोई दिख्कर नहीं थी आपको अब एक बार अज्यूम कर लिजे कि डेप्रीशिशन नहीं लग रहा है इसलिए इसलिए और एक बार करना कितना होगा सब पिछली बार जो था वहीं आ जाएगा क्यूंकि द दिखा दिया था ना बस पिछले साल के एंड में तो अब 90 का यह अगले साल के एंड में बचेगा आप देखिए रिकावरेबल आपको बताया 102 रूपीस कितना बताया 102 आपको देखके लगेगा सब्सक्राइट की वेल्यू बढ़री है पर यह इंडिया सेट की वेल्यू ब इंपेर्मेंट लोग्स चार्ज कर चुके हैं अगर किसी एसेट पर पहले आप कोई भी यह में पिछले कोई भी सालों में आपने अगर उसेट पर पिछार्ज किया हुआ है और इन फूटर इंफूचर यह इस अगर उससेट का रिकवरेबल अमान्ट केरिंग अमांट से ज आज का एस्टिमेशन बोलता है कि आप ज्यादव रिकवर कर पाऊगे तो तर जो इंपेर्मेंट लॉस रिकवर्ड किया था हमने वह गलत था तो आज वह में में हमें रिवर्स करना चाहिए तक में डेखा जाका जाएं जालना होना इसक中共 वह को सकता है अगर जया लगा पढंवर्स के बाद के बासे पर दिखनी चाहिए पहले पता कर लो तो रिवर्सल के बाद असेट किस अमाउंट पर दिखनी चीए सब रिकवरेबल अमाउंट आपके अबन में आएगा सब 90 का कैरिंग अमाउंट है रिकवरेबल वन जीरो टू दिख रहा है यानि 12 रूपीज ज्यादा है रिकवरेबल अमाउंट तो 12 रूपीज रिवर्स कर करने की बात करें हम क्या बात करें इंपेर्मेंट को करने था ना कि फ都 रिवर्सक एथ करना हो करना है तो आप यह देख लो ना इंपेर्मेंट होता नहीं तो आज की दिन क्या करिंग अमाउंट होता यह पता है कैसे आएगा इंपेर जब आपने करना है उन रेस्पेक्टिव इंडेस के अकौरिंग सब कुछ कर लो इंपेर्मेंट को छोड़के वह कैरिंग अमाउंट आप देख लो तो आज के दिन असेट को दिखाऊगे तो रिवर्सल कितना करना है तर हंड्रेड पर दिखाना है करने की बात कर दो कितना निए कर लेंगेंट कर दो और दो वाइंप दो में आप जादा कर्ने की बात कर रहें तो पॉसिबल्न हम्ह souvent करने सब्सक्राइबीं की सब्सक्राइब आपल देखो अगर मानलो रिकावर्य आपको पता चल रहा है कि आप रिकावर 8 रुपीज ज्यादा कर सकते हो आज के दिन होता ही नहीं तो आज के दिन रुपीज आती है यहीं रुपीज करी नहीं सकते हैं इस वजह से आप दिखाओगे तो आपको दियान रखने के लिए नोट्स में मैंने स्टेप्स दिया वह फोलो करने आप इस रिवर्सल को रिपोर्ड कैसे करोगे सिंपल तैट की वैल्यू ब बटें से बढ़ेगी तूइंपेर्मेंट युवर्सल कहां जाएगा से वही रिवर्सल को आप लुपर करोगे जा रहा था तो इमपेर्मेंट लच रिवर्सल को पी नल गेले न है तो क्राइडिट हो जाएगा लेकिन मानलो अगर पिछली बार इसे पर दो किया था वह इं तो आपकी बार अगर टैन का रिवर्सल हो रहा है तो एक रुपीज पहले रिवाल्यूशन सर्प्लस बढ़ा हो गया वापस और फिर पीएंडल क्योंकि भाई पहले आपने इसको कम किया था रिवाल्यूशन सर्प्लस को इंपेर्मेंट लॉस मानके अब इंपेर्मेंट लोस अज़की दिन बुक्स में क्या अमांट है सेकेंड इस्टेप आप वह अमांट पता कर लो असेट का जिस पर दिखाना चाहिए आफ्टर रिवर्सल के अमांट इसके बाद थार्ड इस्टेप में रिवर्सल कमांट बहुत सिंपल है आपको मालूम बढ़ी आसेट को किस अम पर क्लेवांट पर इन दोनों का डिफरेंस और इसके इसके बाद लाश्ट नमबर इस्टेप तोटल पांच इसके इसके नदर फिफ नमबरिश्ट नमबर इस्टेप में आपका करने दिखेंगा यानि प्लस कर दो रिवर्सल ऑफ इंपेर्मेंट के बराबरी आएगा यही तो देख रहे थे कि रिवर्सल के बाद किस अमाउंट पर लगेगा वही डेपीशेशन तो जो भी नया केरिंग अमाउंट होता है उस पे लगना चलू होता है तो फ्यूचर में डेप्रीशेशन इस रिवाइश्ट करिंग अमाउंट के लगेगा कम्प्लीट हो चुक है आपका रिवर्सल का टॉपिक इसका एक मैं आपको एक्जांपल देता हूं जो भी अपने एक्जांपल देखा था उ यह पहले तो आप पता करो आज की का कर दिन का कर दोगा डिवर्सल के बात कितने पर आज की दिन अज़कर आज की दिन होता अगर कभी इंपेर मैं नहीं होता तो इस asset को जब आपने खरीदा था तब कितना मांट था 1st April 2001 को 1 lakh में खरीदा गया था इस asset को इसमें अभी तक का depreciation लगा दो 1st April 2001 से 31st March 2006 5 साल का impairment तो कुछ लगाने नहीं है तो 10 years की useful life के according 5 साल का depreciation लगाया 50,000 आया लोवर क्या है 50,000 यानि आज की दिन asset reversal के बाग 50,000 पर दिखनी चाहिए बुक्स में दिख कितने पर रहिए 45,000 पर यानि reversal कितने साफपत अजल रहा है 5,000 का step 3 जन्रल एंट्री पीपी बढ़ जाएगी to impairment loss reversal अज्यूम पी एंडल में जाएगा कोई प्लस वगेरा थानी ठीक है तो नॉर्मली यह चलेगा अपना इसके बाद रिवाइस करिंग अमाउंट क्या हो जाएगा सर्व ही 50,000 45,000 आज का करिंग मांउंट प्लस रिवर्सल वाला अप्ट अब क्या लगेगा आगे 60 प्लस पूरे चुके सिस्टियर से रिवाइस करिंग मॉन पे यूस्फुल एक कितनी बाकी रहेगा तो डिवाइड बाइट हो चुका है यह आपका बिद अग्जामपल आप इसमें एक नोट है जो मैं आपको बिता देता हूं जिस पर कुएशन आता है अपने पास जो कि बहुत इस गलत करते हैं कि तो कोई पढ़ता ही नहीं है पढ़ना ही नहीं चाहता नोट वगेरा आप मोडियूल में पढ़ोगे तो आपको इंडियास में पेराग्राफ फॉर्म मी मिलेगा यहां मैंने आपको करवाया है नोट में मैंने क्या और पहले सब्सक्राइट पर आपने इंपैर्मेंट क्या हुआ है और फ्यूचर यहां में करें केरिंग आन्यूज जादा आ रहा है जिसकी वज़ए से और आपको केरिंग आमाउंट से ज्यादा दिख रहा है सुनना वापस से सिर्फ आपका पैसेज ऑफ ताहिम की वज़े से अन्वाइंडिंग डिसकाउंट की वज़े से वैल्यू न्यूज जादा आ रहा है और उसकी वज़े से आपका रिकवरेबल अवांट केरिंग अमाउंट से जादा दिख रहे हैं और पिछले सालों में अपन बात हो जाएगा देखिए फर्स्ट ये के एंड में हंडर का करिंग अमाउंट का रिकवरेबल अमाउंट कैसे आया मालो फेर वैल्यू लेस्ट कोस्टू से अवंटी थी और वैल्यू न्यूज नियू नियू थी तो हायर नाइंटी तैन रुपिस का इंपेर्मेंट लोस सब्सक्राइब कर दो पर यहां रिवर्स नहीं कर पाऊगे क्यों नहीं कर पाऊंगे अगर यह वैल्यू नियूज में चेंज इस रीजन से होता मान लो कि हमारी फ्यूचर की Cashflow के क्टिमेशन में चेंज आ गया तो बिल्कुल आप रिवर्स करो नॉर्मली वैसा ही सिनेरियो उसमें कुछ ना बोले तो वही सिनेरियो मान चाहिए यह फिर वेलू को जादा गार तो भी रिवर्स करो कोई दिक्कत नहीं पर इस सिनेरियो में यह 86 कैसे आया एक बार मैं वो समझाता हूं फिर बताता हूं रिवर्स क्यों नहीं करना हमारा रिकावरेबल अमांट के 86 जो की वैल्यू इन्यूस को कंसिर्डर करके आ रहा है अब वैल्यू इन्यूस फर्स्ट ये यह इंट में 90 आया था वह कैसे आया था कि जो भी केश फ्लों ते मालेते हैं तैन यह उसमें हमने सोचा था हर साल 15 15 की के पर से हम पीवी करेंगे तो सब्सक्राइब करने मत बैठना मैंने कर एक रुप एस्टिमेट लिया कि 90 रुपीज आ रहा है तो 90 वेल्यू नियूस ना अब आपको वापस वेल्यू निकालना तो क्या को रहें बाकी रिमेनिंग अब जो साल बचे अब रिमेनिंग 9 करूंगा मैं यह माल रहा हूं कि हमारे कैश्टिमिशन में चीज़ी है डिसकांटिंग रेट में चीज़ी है तो अब जो आपका वेल्यू नियूज आया है वह एक्जिश्टिंग कैश्फ फ्लो और एक साल आ गया गया हो उसकी वज़े से पैसे आफ टाइम की वज़े से आप पहले वाले साल में आपने पॉइंट नाइंट टू इस तरीके पे अब सेकेंड ये रेंड में निकाल रहे हो तो आपके वल नो साल बच रहे होंगे एक साल तो पुरा हो चुगा तो अब जो पिछली साल फॉइंट टू शिक्स का पीवी फेक्टर लग रहा था अब उसमे में जो कंसेप्ट आप देखते हो पीवी का वह पूरा यहां अप्लाई हो रहा है उसकी पूरी एप्लिकेशन हो रही है एक बाद सुन लो बस एफम में पढ़ोगे तो और क्लारीटी मिल जाएगी अभी ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत है तो आप क्या करो जैसे कोई रिवर्सल नहीं करना होता यानि बस अल्टिमेट कंक्लूइजन क्या दिहान अगना है अगर आपका रिकवरेबल अमाउंट केरिंग अमाउंट से इस वज़े से ज्यादा है कि फ्यूचर कैश्फ फ्लो में सिर्फ अन्वाइंडिंग डिसकाउंट हो रहा है वेल्यू जन्रेटिंग यूनिट जिसे आप शॉट में सी जी जी बोलते हैं कि देखिए अभी टॉपिक इस इंडेस में स्टुएंट्स को जब डर लगता ना अभी तक कि जो टॉपिक मैंने बता है वो तो फिर भी कुछ लोग कर लेते हैं सबसे ज्यादा डर लगता है सी जी के कंस में आपको बता दो सबसे आसानी यह जब आपने अगर उपर का उपर वाला टॉपिक समझ गया तो इसमों कुछ भी नहीं है बस इसका कंसर्प्त पता होना चाहिए आपको पता होना जी क्या होती है इंडिविजुल असेट में इंपेर्मेंट रिवर्सल हमने आसानी से दि होती उपर एक नौट मैंने लिखा था रिकावरेबल अमाउंट के अंदर आपको याद हो अगर किसी असेट का वेल्यू न्यूद आप पता नहीं कर पारे तो आप उसका बोल दोगे कि रिकावरेबल अमाउंट हम नहीं पता कर सकते और ऐसी असेट का इंपेर्मेंट सीज सबढ़ सीजिंव में करता है यह होकास्यू थे शहीं परसे एक आपकों सी और अपन सीजियू का मतलब है है smallest group of assets assets का सबसे छोटा ऐसा गुरूप बनाओ जो कि independently खुद के दम पर cash flow generate करके दे सके असेट का independent asset का smallest group बनाओ सबसे smallest group बनाने की कोशिश करो जो अकेले के खुद के दम पर independently cash flow generate करके दे सके नहीं समझ आया तो example से समझो फिर समझ आएगा आपको एक आपको समझ आजाएगा क्या हो रहा है देखिए यह लिमिटेट एक कंपनी जो जूस बनाती है ठीक है जूस कंपनी है जूस मैनिफेक्टरिंग करती है वो पैकेट्स में जूस आते ना जैसे रियल फ्रोट यह वाले जूस आते हैं वह वाले तो एक मशीन इसके बाद मशीन में को शूस बनता है मारिकेट में बेचने के लिए फूरा ए लिमिटेड का प्रॉसिजर है क्या आप बताओ कि दम पर कैशbles लधale के सकती है आप बोलो मशीन वन मानों यह मशीन ते जूस निकल रहा है जूस को मार्केट में बेचुँगा सेल्स आएगी कैश फ्लो आएंगे खर्चे कर लूँगा तो रहे हैं कैश्वल मैं आपको बोलू नहीं ला रही है अकेले के दम पे कैश्वलो आपको डीपली सोचना पड़ेगा डीपली मेरे बिजनस मोडल है क्या से जूस कर रही है हम तो पैकेट मेरा यह बिजनस मोडल नहीं है तो मेरे लिए तो सिर्फ मशीन बंसे ड्यावन्यू नहीं आ सकता है लोगों को जग में घृए बढ़ों में ठेले वाला वो तो दे देता है मैं उसके वास लेके जाता हूँ बढ मavored के टेले वालिये की बात नहीं कर दे यह कि वह उसके खीक है कर रहा हूँ जो मसीन निकाल करके मार्केट्ट पर सबस्क्राइब को बढ़े किसी दिन में खराब तो मैं क्रश्टंग मैं करा गई तो मोस्थ मरा जाओ जोख में है तो मचा तो मोचीन को बोटल में पैकर करके बैचते हैं तो मशीन टू क्या करेगी जब मशीन नहीं नहीं होगी तो मैं जूस लाता में घ्राब हो गई तो जूस आए गई नहीं तो यह विचारी किसको पैक करेगी तो यह अकले पर आपको सीजु का कंसेट्ट क्या बोलता है आप असेट का स्मॉल एसे गुरूप बनाओ असेट को ऐसे मिला दो ताकि वह इंडिपेंडेंडेंट्ली केश्फफ़ो जनरेट कर सके यानि आप इन दोनों मशीन को एक यूनिट बना दो आपकी बार इन दोनों मशीन को एक सा मशीन देव को यहां से जूस बनेगा पैक होगा मार्केट में बिक्एगा अब मेरा कैश्फ़ो आ जाएगा अब मैं कैश्फ़ो जनरेट कर पाऊंगा जैसी इन को एक यूनिट मान लेता हूं मैं आज्यूम कर लेता हूं मशीन वन ओटू एक ही है अलग नहीं है तो अब हाँ इन्डिपेंडेंटली कैश्फ़ो लाकर दे सकते हैं इसे हम बोलते हैं कैश जनरेटिंग यूनिट यह कैसी यूनिट बन चुकी है जो की बिद्नास को कैश्फ जनरेट करके देगी तो तो कैश्फ पता चल जाएगा क्या क्या जनरेट होगा तो वैल्लीउ न्यून आ लो ताकि वो cash flow लाके दे सके फिर अपने दिमाग में करनी है अपने दिमाग में इनको चिपकाना है ऐसे नहीं कि आप क्लाइंट आपको चिपका देगा ऐसा नहीं करना आपको सिर्फ अपनी दिमाग में या अलग से पहन पेपर पर क्लब करके बुक्स में दिखेगी आपके दिमाग में वो चिपकी हुई आपके दिमाग में वो दोनों एक यूनिट है मशिन वन और टू एक यूनिट है आपके दिमाग में जो में एक रेगुले वेच में एक्जामपल दिया था आपको पता वो दमाल मूवी में एक करेक्टर है अर्शद वार्शी जावेज आफ्री ने करेक्टर किया था आदी और मानाओ का ठीक है वो दोनों अलग अलग प कोलते हैं कि हम दोनों एक ही यूनिट है जब उनको फायदा लेना होता है वह एक यूनिट बन जाते हैं इमेजिनेशन में जबकि वो दोनों अलग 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 मशीन है आपको समझ आ गया होगा आपको समझ आ गया होगा सीजिव के आप समॉलेश्ट गूरुप का क्या मतला इसको मैं किलियर कर देता हूं मालों तीन मशीन है मशीन वन टू थी मशीन वन टू को एक सब प्ला दे तो इंडिपेंडेंट कैश्फफलो आ सकता है तो ऐसे केस में आप तीनों मशीन को एक य यह आपके लिए प्रेक्टिकल वात थी एक्जाम में तो आपको डिरेक्ट गीवन होगा सब कुछ आपको सिर्फ क्यलकुलेशन करनी है यह मैं डिटेल में इसले बता रहा हूं ताकि आपको कंसेप्स समझ में क्यूंकि हमें कंसेप्स नहीं पता होता है तो हम इंडियस को हमें कि जीज को सही नजरिये से लिए हमने कि तो फिर आप मनीद्र टफ सोचते रहो और यह सब को चीज़ वास्तों में बन जाएगी और आराम से आप कर भी लोगे तो आपको आपको चीज रहोगे तो फिर सब कुछ ही टफ होगा फिर तो आप कुछ भी पढ़ लो कि क्या तो यह बात होगी आपकी सीजियू की सीजियू का आपको कंसेप्ट मैं ने बता दिया अब कुछ और पॉइंट इसमें सीजियू में मुझे आपको बताने देखिए अब आपके पास दो असेट्स की मैं बाते करूंगा गुडविल अक्वाइड इन बिजनस कॉंबिनेशन और कॉर्परेट असेट्स जो बिजनस K lire वाली गुडविल रिकोर्ट होती है वह सहूं और आती है उसके पास से ही गुडविल आती है आप क्वैbstAH यहां को अच्छे खासी आपको लगता है कि यार इंस्टीटूट की अच्छी खासी अच्छी खासी गुडविल होती तो आप लोग आके क्या मुझे सिर्फ गुडविल तो आपको क्लास दे रहा कुछ भी नहीं दे रहा आप बोलो ते तो बहुत अच्छी गुडविल है कि पचास जाओर उपए ऐसा करोगी कि कोई किसी को सिर्फ गुडविल के नाम पर पैसे दे के आता है क्या नहीं तो गुडविल कभी अपने अकेले के दम पे यह दूसरी असेट को contribute करती है केश फ्लो जनरेट करने में गुडविल मेरे को contribute करेगी जब मेरी बाकि सब्जेक्स की जब मैं क्योंकि इंडिविजुल कैश फिलो तो ला नहीं सकते तो रिकवरेबल आएगा इसका इसलिए हमेशा गुडविल का जो इंपेर्मेंट के अंदर ही होता है ऐसे कॉर्परेट असेट का मतलब हैड ऑफिस बिल्डिंग यहांनि वह एसेट जो पूरी कंपनी की है हैड ऑफिस मालो मेरी कंपनी फूर अइंटम का बिजिर्ट यह एलक्रोनिक आइटम का बिजिर्ट बिजिर्ट बना रहे हैं इसमें दोनों बिजिनस का सब बैठता है मही से सारी अकांटिंग होती है मार्केटिंग वोथी दोनों इसकी सब कुछ होता है जो भी हैं यह हैड ऑसी मिल्ड बन रहे हैं उनको contribute कर रही है उनको contribute कर रही है revenue जनरेट करने में तो corporate assets भी खुछ से revenue लाके नहीं दे सकती यह भी other assets को contribute करती revenue generate करने में इसलिए इसका भी impairment हमेशा cg.u के अंदर होगा तो यह दो ऐसी है जिनका हमेशा impairment cg.u में होगा यानि अगर question लिखा है कि इनका आप इंडिमेंडेंट केश्फ फ्लो लानी सकते यह अधर असेट्स को कॉंट्रिब्यूट करती केश्फ फ्लो जेनरीट करने में लिए तो इनका जो इंपेर्मेंट है वो हमेश्चा सीजुए में होगा अब आपको जो पॉइंट दिया रखना वह यह दिय विल्लो और क्वारी लिएस फोसे हैं यह के लिए यह उसमें है कैसे आलोकेट करोगी ऊइंपयरिद्ट ट्राहिए एक कंपनी के बार माइनलेचु और इलेक्ट्रोनिक आइटम के बिजनस की जितनी भी अपने आपने एक सीजू है यह मैं एक बार के लिए अज्यूम कर रहा हूं तो अब यह हैड ऑफस बिल्डिंग जो है यह सीजू में इंपेर होगी तो कौन सी सीजू में इंपेर होगी सर्थ अब्सीजू वन है यह फूड आइटम वाला मानलो मानलो था अब्सीजू ऑला तो है एसीजू वाल और एलेक्ट्रोनिक आइटम सीजू को कैसी आलोकेट करो सेब्स आपको सोचों आपके बास गीवन होगा रेश्यू या बेसिगो यह और विज्वें आप सिर्स फूड में के要क्ति करने के लिए जाये लेकिन से दोनों बीजनस को मानीटर करते तो सर आप दोनों में कर सकत Product कते हुआ है के नों बहुंद हो is 2x5 क्री Ridgey опять question में असके अक्रॉडिक बताना था मुझे इसके राखत और बेसी के बस्ते अलोकेशन करना है इसका मतलब रीजनेबल हमेशन सामने वाली कंपनी की होती है मैं जब और कंपनी को खरीदता हो ना तब मेरी बुक्स में गुडविल आती है होती तो उसके धंदे की गुडविल है जब मैंने उसको खरीद लिया तो मेरे दिखाई दे लिए तो अगर उसके धंदे में फूड आइटम और इलेक्रोनिक आइटम का बिजनस है तो और दोनों अपने करना है यहीं वीजनेबल वेसिस पर तो आप अलोकेशन कैसे करने वाले हो वो समझेगा आप लो आपको फिर लोकेशन करना है जितनी भी सीजीव और सीजीव तो इन दोनों सीजीव में जो भी अधर असेट्स निचितनी वी असेट्स निस उन असेट के करिंग अमाउंट उसके रेशियो में उसके रेशियो में आपको अलोकेट करना पड़ेगा ऐसा क्यों करने तो यार किसी आसेट का के अंदर बिजनस का बढ़ रहा है तो यारी वहाँ पे ज्यादा प्रॉफिट पगेरा कर रहे होगे ज़्यादा विजनस कर रहे होगे तब आपको बढ़ रहा होगा तो सिंपल सी वाथ उसमें ज्यादा बेनिफिट ले पाऊगे इस वजचे से इस रेशियो में अलोकेट करा जाता है अगर रेजनेबल बेसिस बोला जाए तो जो सीजू कर इंग अमांट लेलो सीजू में जित इसनी भी अधर रसेट उन्सा केरिंग मांट इंटी उस्फुल लाइफ का रेशो इसमें आप अलोकेट करोगे तो यह आपको देख लेना है अलोकेशन किस तरीके से होने वाला है गुडविल और कॉर्परेट अलोकेट होंगी मल्टीपल सीजु में वन दी बेसिट या रेश आपके पास बच जाती है तो फूर उसका इंपेर्मेंट करने का तरीका बिल्कुल अलग होगा जो मैं आपको अलग से बाद में बताऊंगा इक डिफ्रेंट मैनर में उसको इंपेर किया जाएगा वह अभी अपन्सी केंगे तो यह पूरा सीजु का कंसेप्ट आप सीजु का इंपेर्मेंट लॉस निकाल सकते हो बिल्कुल एज़ी है अब वह मैं आपको बता रहा हूं देखते जाई है मैंने सीजु की जितनी भी नौलेज दी वह आपको सिर्फ टॉपिक समझने के लिए ती या फिर एक्जाम के लिए ती एक्जाम के लिए वह कोई रेलिवेंस बता इसे रखता है जो कि एकदम एजी है कि सीजी में आप इंपेर्मेंट लॉस कैसे कैलकुलेट करके रिकॉवर करोगे सबसे पहले आप वही श्टैप जैसे इंडिवीजल एसेट में करें इंपेर्मेंट करों पीजु इंपेर है की नहीं एंप लॉजिक दुबारा डिस कैसे निकालोंगे मशेझ वग् viاجं पी जो बी इंटेंजिब न सेक्ति है कैरें अम्ट का सकते है कैसे हो सकता है और पर इपरकिंजीए उपर कर ले तो इस इंडियाज के स्कॉप में है कर पाइगी जब यह पास इस टॉक में कुछ आइटम होगा रखाओगा कुछ बिजनसे ऐसे होते हैं जिनको इस टॉक में पर्टिकुलर अमाउंट का आइटम तो हमेशा रखना पड़ता है इन्वेंट्री उसके पास होनी चाहिए वन्ना उनके पास पास और नहीं आते हैं तो में पास अगर मैं उजब आपने पास कुछ अमांट की रखनी पड़ेगी तो ऐसे केस में इन्वेंट्री ज़रूरी है रमेन्यू कैश्फफ़लो लाने के लिए इन्वेंट्री का भबराना नहीं कि यह सीजु में आ गया तो क्या करें इस पर इंडिया श्रक्टिस लगता है तो पहले स्टेप में आपने टेस्टिंग कर लिए बिल्कुल सी बात है सीजु तो मैंने मेरे माइन में इमेजिनेरी एक यूनिट बनाई थी या अलग से एक्ट्राइश शीट पर बनाई थी बुक्स के अंदर तो सारी असेट अलग अलग है तो इंपेर्मेंट लॉस बुक्तों कर लूंगा मानलो टैन रूपीस का आया इंपेर्मेंट लॉस सारा बाटना तो पर इंडीवीजुल एंठ में पढ़ेगां इंपेर्मेंट लॉस अपेर्मेंट लॉस टो Tamam अनिकाली आपोा बाट। सबसे पहले आप इंपेर्मेंट लॉस जो भी आएगा वह आपकी तो MUSIC में क्लग तो पहले चार रुप्य का इंपेर्मेंट लोग जो दस रुप्य का आया है इसको सबसे पहले आपकी सीजु में गुडविल में लोकेट कर दो कितना अप्टू केरिंग candidवां लोग दोकुरा खिए रुपीश काइरी में गौटWoman कि इसका जाता बाएं कि किसी इंपेर में लोज भी हो समझ में तस रुप का ईंपेर्मेंट लोस न्हीं करें दंद करेंगे फिस धन्दे की वल्यू है कि यानि अगर मेरे धन्दे की वहल्यू उती रेवेन्यू जणे सब्सक्राइब होता तो इंपेर्मेंट लोस आता क्या कभी अरे वहीं मेरी गुद्विल होती ही तो इंपेर्मेंट लोस थोड़ी कांगा आप लोगिवली तो और लोगिंटम लो ख तो गुदे हैं निट विनावात में ब्रट करोग अब चुमेंट और Detail करेंगे इसके बाद आप इंपेरिमेंग लेकिन जो मशीन टू थी ना उससे जो मैं बोटल बनाता था तो मैं मशीन से आने वाले जूस को बोटल में आगे मार्केट में बेसता तु था साथ मैं मशीन में जो बोटल बनाता ता वो भी मैं मार्केट में कि बेसता हूं मतलब अससे बी रेवन्यू डोट सकती है 나면 सब्सक्राइए गश्राइब क्वह सकती है तो सर जो मसीन टू है मुझे इंडियुजली 559 पाइसक्ति तो इसलिए कभी कभी सब्सक्राइब तो इसके बाद आप फिर उस असेट में इंपेर्मेंट डालो जो इंडिविजुली भी इंपेर्मेंट टेस्टिंग कर सकते थे बिल्कुल अब इसका कैसे कैलकुलेशन करोगे सेम वैसे ही जैसे इंडिविजियल असेट का इंपेर्मेंट लॉस निकालना सिखाए था तो इंडिविजियल असेट पे इंपेर्मेंट लॉस का रिकागनीशन मेजर्मेंट कैसे कर रहे थे वह वाले टॉपिक में चले जाओ इंडिविजियल उस इंडिविजियल असट का कर लोगे कोई बड़ी बात नहीं इसके अंदर मान लोगे आपका वन रूपीस तो यह मशीन वह सीजू के इंदर जितनी भी अदर असेट सेंग्लूडिंग कॉर्परेट सेंट उनके केर इंदर बात देना बस सीम्पल पिवाद मुद्ध कॉर्परेट असेट का यहां बटेगा हमने तो सोचा था कि गुडविल जैसे आप बोरों के पहले गुड़िविल में से कैश फ्लो नहीं ला सकते कभी भी हमीशा सीजू में इंपेर होंगे और अलोकेशन कैसे होगा सीजू में यह वाला पार्ट इनका कोमन था इसका यह मतलब नहीं कि पहले उसमें आप सारा इंपेर्मेंट बार दो नॉर्मल असेट उसमें सबसे लाश्ट में बटेगा इंदेश ऑफ करिंग बाकि जितनी भी असेट्स बचे आपके सीजू में उनके करिंग अमांट के रेशियों बटेगा उसी टाइम पर क्रॉपरेट असेट में बटेगा एक दम नॉर्मल असेट की पर है और इसके अलाव आपके सीजू के पार्ट में गुडविल पर इंपेर्मेंट लोगेट ऊगया मशीन टूपर हो गया बची कौन-कौनदी असेट मशीन वन और इन्वेंटरी पर होई नहीं सकता तो यानि मशीन वन और और इनका जो भी केरिंग अमांट आ रहा होगा आज की दिन बुक्स मे आपके लोकेट कर दोगे इस पांच चुपे के इंपेर्मेंट लोज को इन दोनों सेट के अंदर है कि के बस सिंपल सा था कुछ मी नहीं है सही तरीके से करपन करें तो यह होगे स्टेप टू कंपीए का इस स्टेप टू हो गया स्टेप थी अभी बताओंगा एक बार आग क्या था और इंपेर्मेंट लोज जो निकाला वो बिल्कुल सेम है जो इंडिविज्ट वाला था सेम स्टेप से एक स्टेप बस बढ़ा है वह स्टेप नमबर त्री जो कि अभी मैंने पढ़ाया है नहीं वह आगे पढ़ाओंगा एक एक ग्जांपल देखते हैं एक एक सी आपको बताया हुआ है इंपेर्मेंट के बाद सबसे पहला सबसे पहले गुडविल है बिल्कुल कितनी में बट गया इसके बाद बचा कितना इंपेर्मेंट वह स्टावजेंट जला गया 75 थाओजएस अभी यह किस में जाएगा आपके मशीन के लिए डिखा तो मशीन पेरोंट गया बाखिवेजिजी हैं यहिएएए को चला है 25 आपके में रिमेंगेंग पेर्मेंट बाकि दो कितना बचा टू टूंटी फाइफ मैनस फोन की मैनस फिफ्टी थाउदेड़्स यानी फिफ्टी थाउद्ट का बच्यू एसके बाद रिपाद आपका इन्वेंटरी में कुछ बटेगा निए भूल सब्सक्राइब कर देना सारी सब्सक्राइब कितना कितना एग्जाम में वैसे भी करें हुए क्लास के अंदर रेगुलर वैच में आपको मालूम है अपने एकदम तरीकिते पूरे करें यह था आपका सीजु का इसमें स्टैप नंबर थी छोड़ा था वह फटाबट से अब समझ लीजिए कुछ नहीं स्टैप थी में मैंने बोला था अगर कोई गुडवी या कॉर्परेट असेट अनलोकेबल रह जाए जो आप अलोकेट नहीं कर पाऊ किसी सीजु में तो इंपेर्मेंट अलग तरीके से करेंगे तो वह आप स्टैप 3 में करोगे अगर ऐसा कुछ है तो अगर अनलोकेबल गुडवी या कॉर्परेट असेट नहीं है तो यह स्टैप लगेगा ही नहीं होगा तो इस स्टैप में आप कैसे करोगे आपको फिर आपको पूरी कंपनी करने पड़ जाएगी कैसे करोगे ऐसे टेबल बना के पाइटिकुलर्स जितने भी सीजु उनके कॉलम डाल दो सीजु 1,2,3 जितने भी आपके है अनलोकेबल गुडवी या अनलोकेबल कॉर्परेट असेट जो भी उसका कॉलम डाल दो लास्ट में टोटल कंपनी का कॉलम सबका कैरिंग अमाउंट लिख दो जू पहले था इसके लावां कर दो अपने तो कि नियुका अपने कुछ नहीं आएगा कर कर दिग अश्ट को मैने करेद करके या नाम दे यह या पूरी कंपनी का रिवाइश कर्णूंट अच्छे दिन का पूरी कंपनी शेर इता होल में किसमें आप धको कर Coke है जादा accountant को पूरा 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 आनलोके हुभंट जो भी है उसमें चला जाए गाई कि तुकि बाकि अपकी हो तो एसा आपको और कर लेरा है अब आजाएं सीजू के इंपेर्मेंट लॉस्ट के अंदर एक नॉट लिखा है मैंने यह नॉट देख लिजे ध्यान से अगर आपने जो गुडविल अक्वाइड इन बिजनस कॉंबिनेशन है वह पार्शल गुडविल जब अक्वाइर करते हैं वह दो तरीके से रिकॉर्ड करी जा सकते हैं या तो अगर आप एंडियस आपका वंजी रोत्री आपको याद होना चाहिए जो आपने पड़ा हुआ बिजनस कॉंबिनेशन के अंदर पूरा डिटेल में यह बात हो चुकी है तो इस पर डिटेल में डिस्कॉशन आप नहीं होगा वापस से आप जब एंटी परसेंट वाले ने बताया सामने वाली कंपनी से रिलेटेड होती है बास दिखाते हैं हम होती उससे रिलेटेड और अगर मानलों मैं NCA को PSNA में से दिखाता हूं तो जो गुडविल आती है उससे हम बोलते हैं पार्शल गुडविल यानि इस गुडविल में सिर्फ पैरेंट का हक है कंपनी कोई साभी में फोलो करके बुक्स में दिखा सकती है अला हुए कोई दिक्कत की बात में तो आप द की कैलकुलेशन के लिए वो कैसे करोगे क्यों करोगे वो रीजन में आपको समझा दे तो एक एक ग्जामपल से देखिए लिमिटेड ने बी लिमिटेड का 80% इस्टेक अक्वाइर किया 20% NCIA CFS बना रहे है एक प्लस बी का तो बी की सारी असेट्स में टेक ओवर कर लूंग इसके अलावा गुडविल भी उसके पूरे सीजु से अलोकेट होती है तो इसी में अलोकेट होगी पूरी की पूरी गुडविल तो यहां पर देखो आप ध्यान से सुनना कि अधर सेट्स होती है सामने वाली कंपनी की उसमें पैरेंट और एंसी दोनों का हिस्सा होता है ठीक है कि 80% मेरा होगा 20% उसका होगा क्योंकि CFS में हम 100-100% ले लेते हैं लाइबिलीटी असे लाइबिलीटी आपको याद आजाना चीब इसनस कॉंबिनेशन और सी एफेस चेप्टर दोनों का हिस्सा होता है अब गुडविल अगर फुल गुडविल मेथर से हैं तो इसमें भी पैरेंट और नियुक्त दोनों का आगया डिकावरेबल अमाउंट यह मतलब नहीं कि छरीड़ने के पैसा पैरेंट ने कितना दिया वह सबके लिए अगर फूल गुडविल अगर फुल गुडविल होता है तो कोई अलग तरीका नहीं जैसे करते हैं वैसी करेंगे ठीक है लेकिन मान लीजिया अदर अस्ट जिसमें दोनों का हिस्स है लेकिन गुडविल जो है वो पार्शियल है मैंने एंसे को सब्सक्राइब तो इस से को को रिखलेंट हमाउंट कर रहा है तो एक ड़ती संथ में दोनों ग फ्कला do तो रिकावर कर सकती हो यह थोड़ी ना देखता कि पेले ने कितना पैसा लगा एंटी परसेंट आपको नयुक्त कर रहे हैं अधर अचेन्ट को दिखा रहे हैं लेकिन गुड़्विल सिर्फ एटी परसेंट वाले स्कॉप कि आ रही है तो ऐसे के दमें आपको 20 परसेंट वा इंपेर्मेंट लॉस की केलकुलेशन के लिए अलग से वर्किंग में आपको करना पड़ेगा एकसा शीट में तो देखो क्या करोगे देखो गुडविल पार्चल है 800 पैरेंट का शेर 80 परसेंट है तो आप नौशनल फुल गुडविल होती तो कितनी होती तर 800 की गुडविल बताएगी 200 इसे हम बोलेंगे अन्रिकाग्नाइट गुडविल रिलेटेट टू एंच या फिर अन्रिकाग्नाइट गुडविल एट्रिबुटेट टू एंच एसी गुडविल जो बुक्स में रिकॉर्डटेट तो नहीं है एंच यह वाली लेकिन आपको कैलकुलेट करके कंसिडर करनी पड़ेगी आपके इंपेर्मेंट लॉस की कल्कुलेशन के परपस से क्यों करनी पड़ेगी वह मैंने एक एक ग्जाम्पल से बताया अब एक एक ग्जाम्पल देखुआ ए लिमिटेट जो है उसमें 80 परसेंट शेयर ले लिया बी लिमिटेट में गुडविल आई 800 एंसे को आपने PSNA से लिया यहीं पार्शल गुडविल है केरिंग अमांट ऑफ नेट असेट्स एक्स्लोडिंग गुडविल जो था सामने वाले का वो 2700 था इंपेर्मेंट लोस आपको दाना है पैरेंट और एंसे कितना बाटेंगे आपस में और केरिंग अमांट कितना है देखो कैसे करोगे मैंने लिखा गुडविल नेट असेट्स और टोटल सीजु यह दो चीजी हैं सीजु के अंदर नेट असेट बाकी असेट्स और गुडविल कितना गुडविल का 800 अधर असेट्स का 2700 3500 लेकिन यह गुडविल पार्शल थी तो पहले उसको फुल करेंग अमांट 3700 डिकावरेबल अमांट 2000 अप नॉर्मल तरीके से कंपे कर लो 1700 लोग्या पहले 1000 गुडविल में चला गया 1000 बाकी बचाओगा नेट असेट्स में तो रिवाइस्ट करिंग अमांट गुडविल निल लो गया अज़र अधर असेट्स 2000 बच अब इंपेर्मे बुक्स में बताओ क्या की गुडविल रिकॉरडेट देते और एंसी य?? पूरा पूरा वुक कर रहा एंसे गुडविल ही निया तो इंपेर्मेंट लॉस का से रिकॉर्ड करोगे तो सिर्फ कैल्कूलेशन के परपरस्ति कि आप नहीं यहां पर इंपेर्मेंट लोगा वुक्स में चैजिक गुडविल नियां प्रॉप करेंट का सब्सक्राइब कर सकते हैं कर सकते हैं तो इसका रिकॉर्ट नहीं कर सकते हैं तो बुक्स में इंपर्मेंट क्यासे होगा सेकंड के सब कुछ से मैं इंपेर्मेंट लोस अलोकेट कर दिया 900 का आया पुरा का पूरा गुडविल में चला गया तो गुडविल का मांट 100 बचा और बाकी नेट असे 2700 अब रिवाइस करिंग अमांट क्या है सर यह बोलोगे नहीं रिवाइस करिंग अमांट यह जो 100 की गुडविल दिख रही है ना आपको अब इस वाले केस में यह तो सर टोटल गुडविल में ते दिख रही है जो मैंने टोटल बना दी थी गुडविल यह जो आपने जो 900 का इंपेर्मेंट लॉस रिकॉर्ड किया ना इसमें पैरेंट का तो 80 इसससा ही होगा यह जो 720 और पैरेंट की ग पैरेंट के लिए आपने फुल गुडविल बनाया है वह आपका दिमाग चलना चाहिए और कुछ भी नहीं है इस टॉपिक में इसके बाद इंपेरमेंट बाटेंगे तो वह जिसके यह जा इंन एक चुक कि जी पेंपर्मेंट लों डॉस फिए इस पर mus रहादा वैसे इस पर भी reverse हो जाएगा तो कैसे होगा future में के recoverable amount का जादा आ गया carrying amount कम रह गया तो आपने जो पहले impairment loss record किया था था थी यूपर आप reverse कर सकते हो कैसे reverse करोगे वह यहां पर step working होगी चार steps है पहले step है पहले step पैसे carrying amount पता करो हर इमपेर्मेंट पता करो करना चार इंसी में जो इतनी भी आई हैं पता करना है यह जो मैंसी तरीके से प्रिपयम्ट्ट इंडिवीजट में बूख में बाता था तो से सिनरीयों में रिवर्स होगा तो सब्लंगे बूटा चाले रिवपता था जाब रिवर्स होchanging्या सब्सक्ड-में लोसी को देना चीह जब रिवर्सलेंट होतों फिरेदी रिवर्सल रिवर्सल होएंगे सकता क्म कर दिने तो नुकसान गुरोग गई तो तीन साल बाद मेरा लिकवरेबल अमांट बढ़ गया और मैं पूरो रिवर्सल कहना है तो गुडविल बढ़ गई वापस से तो गुडविल क्या है एक बार खतम हो गई तो हो गई गुडविल सामने वाली कंपणी से रिलेटेड होती है मैंने बोला ना आपने फिर इंपेर्मेंट लोस पहुंसी है सेट में बाटा था उसमें बाटा था जिसको इंडिविजल इंपेर्मेंट के लिए टेस्ट कर सकते थे तो अब आप उस सेट में इंपेर्मेंट लोस रिवर्स करोगे जिसका इंडिविजल रिकवरेबल अमांट अवेलेबल है तुछ इंडिविजलों का बचा हुआ जो रिवर्स करोगे बाकी सबी सेट्स में जो भी सीजु का पार्ट है में जिन में पहले आपने इंपेर्मेंट बुक किया था उनके के इंवेंटरी उस पर कभी हुआ ही झुटकladım बैट जाना जिनमें पहले बुक हुआ था अधर रस जितनी भाकि रहेगी एकस्पलोडिंग अए दिन जो भी करेंग अमाउंट उस रेशो में आप रिवर्स करते हैं आप रिवर्स करने के बादर रिवर्स करने के बाद इन एकसेड नहीं करना चाहें इन जाहिए इन सक्ष् यह संख रोकुंद संखाली को होता है इसको एक सुट आप नहीं अारी कोई एक लिए कर लिए कर लेंगे को प्रिवर्सल होता नहीं मैंने बता दिया आप रिवर्सल की अकांटिंग कैसे करो कि वह इंडिविजल असेट में बिलकु से पी एंडल में जाएगा अगर इंपेर्मेंट लॉस्ट प्लस में रिकॉर्ड हुआ था तो पहले रिवर्सल भी वहीं से होगा रिवाइस करिंग अ प्लस रिवर्सल का अमांट फूचर में डेप्रेशिशन इस नहीं अमांट पर होगा एक्जाम्पल से समझ लूँ अच्छे से समझ में आगा सीजू वाला वहीं एक्जाम्पल अपन कंटीनू करेंगे कौन सा एक्जाम्पल जो अभी सीजू का देखा था था अपने को यानि जिद दिन अपने इंपेर्मेंट लोग से उसके बास से आने वाले सालों की यूसफुल लाइफ 10 यह बागी ती यह आगे से 10 यह में डेप्रेशिशन लगना था 31st माट 2002 यह जश्ट नेक्स्ट इयर में सीजू का रिकवरेबल अमाउंट 11 लेक हो गया रिकवरेबल अवन मशीन यह का दे रहा है 4,80,000 यह नि इंडिविज्यूल वाला केस रिवर्सल और इंपेर्मेंट लॉस और रिवाइश करिंग अमाउंट यह सब बताओ रिवर्सल के बाद पहला स्टैप इच सेट का कर लो लो डेट ऑफ रिवर्सल यह नि 31st माट 2002 को क्या करिंग अमाउंट था हर सेट का सिजू में सारी यह सेट का नाम डाल दिया करिंग जश्ट पहले कितना था 31st माट 2001 का अपने लेटेस्ट वही अवेलेबल था ना वो निकाल लिया अपने उपर वाले को एक्जामपल में जो लास्ट में आया था वही तो है उसमें से लेस्ट कर दो डेप्रीशेशन एक साल का 10 यह से डिवाइड करो क्यूंकि 10 यह की यूस लाइब बाकी थी उस दिन बोला हुआ है तो यह आगया आज के दिन का केरिंगांट 31st माट 2002 का कोई दिक्कत की बात नहीं इसमें अब मैक्सिमम रिवर्सल आज के दिन सीजू का रिकवरेबल अमाउंट क्वेशन में गिवन है 11 लैक आज के दिन केरिंग अमांट सीजू का 9,20,000 टोटल को लम में देखो तो यह आगया आपका 1,80,000 का रिवर्सल मैक्सिमम पॉसिबल अब इस रिवर्सल को बात होगी कैसे पहले उस असेट में जिसका इंडिविजल रिवर्सल पॉसिबल यानि इंडिविजल रिकवरेबल अमाउंट की बन है मशीन इदेखो और इंडिविजल लवाल況 का कैसे करते हो आप उसका केरिंग इंडिविजल असेट का अमाउंट का आज की दिन कितने और उसे सेट का करिंग अमाउंट आफ्ट रिवर्सल क्या होना ज़ये लोगocy का रिकवरेबल आमाउंट यhol़ और यह इस रेय से कि linking eggy मशीनों काभी नहीं होता तो खरीदा कितने में था 525,000 पिछले एक्जामपल में चले जाना माइनस अभी तक का डेप्रीशेशन यानि अपने 31 मार्ट 2,001 को खरीदी हुई थी उस दिन की इंफर्मेशन गीवन थी महां से लेके अभी तक यानि एक साल का डेप्रीशेशन यानि 10 से डिवा के केस में अपने टॉपिक में बढ़ा था कुछ अलग नहीं था बाकी बचा हुआ जो भी रिवर्सल का अवाउंट है कितना बाकी बच गया 1,80,000 हो सकता था 22,500 इसमें कर दिया नहीं 157,500 यह रिमेनिंग जितनी भी असेट है जिन में पहले रिवर्सल हुआ था उनके के अब आपको यह वाला रिवर्सल करके आपको का इसमें लिखना है कि जो रिवाइस्ट को किस्ते ज्यादा नहीं होना चीले इनरसल अगर कभी रिवर्सल नहीं रिवर्सल नहीं होता था वह निकाल लिए आपम देख्वांगे आप मशीन अगर मैं कर दूं तो बताओ क्या हो जाएगा इसका कर दूं तो सर आप तो बस मेक्सिमम इसी पर दिखा पाओगे 225 पे थे मशीन सी में 90 पर दिखनी चाहिए अगर कभी इंपेर्मेंट नहीं होता जो और रिवर्सल 45 का कर दूंगा तो पता है मशीन सी कितने पर दिखेगी 77 का आज की यह इस कर जाएगी जिस पर कभी अगर इस पर इंपेर्मेंट नहीं होता तो क्या होता यानि आप इन दोनों सेट को इसी अमाउंट पर दिखा पाओगे मैक्सिमम इससे ज्यादा पर नहीं दिखा पाओगे तो आपका रिवर्सल पता आप कितना कर पा रहे हो मशीन भी पे प्रिवाइश करेंगे यह सींपल सा होता आपका रिवर्सल और इसी के साथ आपका इंडेस ठर्ट इस पूरा मैंने कंप्लीट करा दिया है मतलब इस इंडेस में आपको कुछ ज्यादा दिक्कत की बात नहीं थी ती सारे कंसेप्ट मैंने पूरे डिटेल में कवर कभ़ाये और सारा जो भी रेगुलर बैच में एक्जांपल पगेरा दिये ते उतना ही डिटेल में लिया ताकि आपको दिक्कत ना है बाकि अपने क्वेशन पूरे रेगुलर बैच में आप कर रहे हैं आप कंसेप्ट पढ़ना और वो क्वेशन अपने क्लास में के थे वह गौत्रू क अब आपने 105 और इस ज्यादा कुछ है और एक दाम में आता नहीं है इसको पट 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 से पढ़कर क्म्प्लीट करने वाले हैं इसमें आपको ज्यादा दिमाग लगाने की बिज़रत नहीं है सेट त enthusiasm काय है ? do देखने न इनट वन तो 5 नों कर देस्ट हैज फोर सेल गें अचbird कंतिनीव siguiente का नाम है नॉट करें तेस्ट है फॉर ओर सेल एंध इस अपरेशन सब्सक्राइब सादिशा करें जा लिए ू tribal के चींव थी पहले इतना बड़ा उगया वह लिख देते तो और बड़ा नाम हो तो तब यह कंटेता है रोड़ा होगा डिये साइं हुन कोंॉ अगर को आप हैल्फ और सेल के लिए रगदेतो उन पर पलाई होगा तो नौन करण्ट पर न हम जाते हो जो कर सकते हैं तो नौन करेंट एसेट में यह इंडिया जो की आपके इंडेस 36 में कवर थी पीपी इंटेंजिवल एसेट इंवेश्मेंट प्रॉपर्टी गुडविल इस इंडेस में जो रेफरेंसेद आएंगे बहुत बार इंडेस 36 के आते हैं कंसेप्ट के लिए उसके रेफरेंसेद बार-बार बेहाएंगे तो इंडेस सिर्फ इन चार नॉन करेंट एसेट पर लगेगा आपको मालूम होना चीज चार नॉन करेंट एसेट वही पीपी इंटेंजिवल एसेट इंवेश्मेंट प्रॉपर्टी गुडविल अक्वाइड लेकिन अगर आप इनको नॉर्मली यूज ले रहे हो तो इनके रेस्पेक्टिव इंडेस इनकी अकांटिंग बताएंगे इंडेस 105 में आपको कुछ नहीं करना लेकिन अगर इन चारों इन चारों में से कोई भी असेट है उसको अपने हैल्ड फोर सेल के लिए रख दिया इंडेस का नाम क्या है नॉन करण्ट एसेट आपके दिमाग में आनी नीची यह इंडेस इन चार असेट पर लगेगा यह बार बार बोल रहा हूं क्योंकि यह आपको बोलती है जैसे भी कोई खरिदार दिखे ना बायर दिखे उसको चिपका देना ठीक है यह मशीन बेच देना है फोर सेल के लिए रख देया अभी बेच नहीं है बेच दिया होता तो बात ही खतम हो जाती बैंक से पैसा चली जाती अकांटिंग ही नहीं होती अभी ब बिजनस में यूज ले रहा होता तो इंडेस 105 का कोई रोल नहीं था नॉर्मली 105 कुछ नहीं करता नॉर्मल जो इस पे इंडेस लगता है मालों इंडेस 16 पीपी तो लगता रहता खिलियर बात इंडेस 105 की अप्लिकेबिटी तो बहने बता दी नोन कुरेंट एक हैट की अकांटिंग करने में बताएगा चारों सेट में अगर आपने हैट फॉर सेल के लिए अप्लिकेबिटी नहीं की कहा होती है दूसरी वर्याप्लिकेबिटी होती है इस इस इंडेस की डिस्पोजल सब्सक्राइब करना चाहता हूं तो उसकी अकाउंटिंग बताएगा यानि यह इंडिया थैना के किस में अकाउंटिंग बताता है इस पूरे स्टूडियो में यहां पे लैपटाप पीची कैमरा है लाइटिंग और एर कंडिशनर पुरे प्रॉपर सेटप गया इसके विजए से क्लास रिकॉर्ड हो पारी है रैटिंग पैड़ सब कुछ रिए तो मैं इस पूरे स्टूडियो में पास पांच इस्टूडिय तो नंबर वन था ना इस टूडियो में इतनी रिकॉर्डिंग कर ले थे ना कि मैं बहुर हो गया था यार अभी स्टूडियो में कुछ नहीं करना इसको बेचना है मैंने उस पूरे स्टूडियो को बेचने की बात करी तो बेचने की बात करी ठीक है यह स्टूडियो में तो पूरे स्टूडियो को बेचना चाहता हूं यानि यह मेरा दिस्पोजल ग्रूप है तो अब यानि अब इस स्टूडियो में एक और एक्जामपल देखिए यह जो इस्टूडियो को बनाने के लिए मैंने क्लोन लिया था वनलेक रुपीद का जो आज तक मैंने पे किया नहीं लाइब लिए तो वह भी इस्टूडियो की मेरी लाइबलीटे में दिख रहा होगा तो अगर मैं इसे ट्रांसफर होंगी सामने वाले को लाइबलेटी भी ट्रांसफर होंगी तो जब आप एक पूरी ग्रूप को डिस्पोज आफ करने की बात करते हो तो उसमें ग्रूप तो अगे मैं सब बताओंगा उसके अलावा जब यह डिस्पोजल गुरुप है इस गुरुप के अंदर कुछ इसकोब्ड आउट भी हो सकते हैं मैंने बहुत गुरुप असेट्स लाइबिलिटी तो असेट्स में इसकोब्ड इन असेट्स यानि यह चार नौन करेंट इसके अलवा इस इस तूडियो का पार्ट कोई करण असेट वी सकते इस इस तूडियो से इलेटेड़ कोई डेटर इन्वेंट्री वगेरा यह इस स्टूडियो से इस इंडेस्स के स्कॉप में नहीं है तो कैसे अप्लिक प्लीके बिलिल्टियों कि वह सब अपन बाद में लेकिन आगा वो डिस्पोजल गूप एक सेपरेट बिजनस लाइन या सेपरेट जेग्राफिकल एरिया सब्सेट्री को रिप्रेजेंट कर रहा है तो उसे आप डिसकंटीनुड ऑपरेशन का नाम दे दोगे एक्जाम्पल से समझेए मेरा कौचंग का बिजनस है साथ में मेर करके भी सेड़ करता हूं एक दिन मैंने सोचा यह पैन वाले बिजनस से रिलेटेट सारी एसे असे लिए डिसकंटीनुड ऑपरेशन या फिर एक और एग्जम्पल मान लीजे मेरे इंडिया में कोचिंग इस्टूडियो साइट नेपाल में भी स्टूडियो सेटाप है ऐसे मैंने United Kingdom में भी अपना इस्टूडियो सेटप बना रहा था कोचिंग का क्योंकि वहां के भी स्टूडेंट्स है पर एक पर्टूलर दिन मैंने डिसाइड किया किया यह जो United Kingdom का बेचना चाता हूं ठीकि मुझे नहीं लगता कि महां ज्यादा स्टूडेंट्स होतें से करने वाले तो वह स्टूडियो सेटप बन बेचते हैं वहां कोई मतलब नहीं है कोश्ट आ रही है अपनी मिना वागत्ति वह मैंने सोचा तो वह डिस्पोजल ग्रूप है मेरा United Kingdom वाल सब्सक्राइब कर रहा है तो यह डिस्कंटिन्यूड ऑप्रेशन में फिर एक्ट्रा क्या पढ़ना है तो आप अकाउंटिंग बढ़ाओ गई तो बस आपको इस इंडेस में यही देखना है यानि ऐसी जो चार असेट की मैंने बात करी वह चार सेट जिनकी वेल्यू आप सेल करके रिकवर करना चाहरे हो रैधर देन यूस उनको बिजनस करने के वज़ाए उनको बेच के उनका पैसा रिकवर करना चाहरे हो और या फिर अकांटिंग में जाएगा दिस्पोजल गू ग्रूप आपको डिसको को समझ में आने चाहिए फिर कंसेप समझने में कोई दिक्कत नहीं है इसलिए अपन इसको टाइम देते हैं हमेशा क्योंकि बहुत सारे लोग होते हैं जो अप्लिकेबिलीटी नहीं पता होती बस क्वेशन करते हैं काम गंबले फिर नया कोईशन आया तो पेपर टफ सब कुछ विक्कार एक्जाम में चलो फिर भी पास हो गए मानलो तो प्रेक्टिकलाइफ में विकार इस प्लिकेबिलीटी दोनों को एक साथ ही पढ़ने वाले हैं ठीक है इन दोनों की अकाउंटिंग देखने हैं डिसकंटिनुड ऑपरेशनल डिस्क्लोजर वो लाश्ट में देखेंगे नोन करांट असेट और डिस्पोजल ग्रूप को हैल्फ और सेल क्लासिफाई कब करोगे इनको हैल्फ और से पैसा रिकावर करना है इसको दंदे में यूज नहीं लेना तो क्या मैं आज के दिन इसे हैल्फ और सिल क्लासिफाई कर दूँ अगर आपको किसी एक क्लासिफाई करने का मतलब पता है क्या है आप बैलेंशीट बनाओंगे ना पीपी में अगर ये असेट दिखाई दिखा करना पड़ता है समाउंट को इसलिए सब्सक्राइब अपना मन जिस दिन आपका मन हुआ उस दिन कर दोगे नहीं आप अपने मन से नहीं कर सकते कुछ कंडिशन है आप हैल्फ और सेल को तभी क्लासिफाई कर सकते हो जो आप दो कंडिशन फुल्फिल हो जाए पहली आज की दिन इसको बेचने के लिए ग्राहक आना चाहिए बायर आना चाहिए बायर कब आएगा जब यह बेचने की कंडिशन में मनों यह साट ऐसी है कि भराब हो इसको कुछ सुधार ना पड़ेगा तब यह विक पाएगी तो पहले इसको सुधार लो उसके बाद हैड्फ को मालूम है कि यह मशिन इतनी पुराने टेक्नोलोजी की हो चुक है कि कोई खरीदार ही नहीं आने वाला तो फिर हैट फोर सेल में दिखाओ ठीक है फिर कोई मतलब नहीं है पहले खरीदार आना भी तो चीए आप अपने मन से थोड़ी ना बोल दोगे तो हाइली ठीक है ठीक है यह आपको ध्यान लखना है ऐसे केस में आप इसे दिखा दोगे है अगर आपको बोला जाए कि यार इसकी कंडिशन जो एक तम परफेक्ट है बायर आएगा तो खरीद सकता है कोई दिक्कत की बात नहीं पर इसको बेचिने के लिए रेगुलेटरी अप्रू के पास वो तो आप कर लोगे रेगुलेटरी अप्रूवल पेंडिंग है वेचने के लिए तो उसके लिए इसके गलती नहीं है असेट तो प्रेजेंट कंडिशन में बिख सकती है तो बस ठीक है यानि इमीडेट साहिल वाली कंडिशन फुल्फिल आप ऐसा ही बोलोगे उस इसके आगे इसका माउंट आएगा वह अमाउंट क्या आएगा वह अभी अपन देखा है तो नौन करण्ट असेट मेजर मेजर जोती नहीं यह बिजनस में यूज आने वाली इसेट तो बेचेंगे बेचने के लिए रखेंगे तो कौन सा इंडियास लगाना है लेकिन बाक करते हैं शबड़ती नहीं वाला है कि सबकुछ बाते हैं जबर्ती नहीं अलगी इंवेंट्री नहीं पर पर पस ही होता है बेचना वाता है। यहां पर कुछ न कुछ काम में आएगी देखना भी तो इस वज़ेसे के वल यह चार सेट हैं जो बिजनस में यूज में आती हैं लेकिन अगर बेचने का आप अगर उन्हें सोस्ते हो तो इस इंडेस में क्लासिफाइब करो के बेचने का सोस्ते हो बेची दिया तो बात ही ख देखिए नौन करेंट सेट यह डिस्पोजल गुरूप को आपने हैल्फ फोर सेल पर क्लासिफाइब कर दिया समझा पहले तो कि कौन-कौन से कवर होंगे क्या इंडियस बताएगा फिर इनको क्लासिफाइब करोगे आपने हैल्फ फोर सेल के लिए दिखा दिया तो दिखा इस अब यहां नहीं दिखाइब करना पड़ेगी यहां दिखाइब बैलेंशेज में और उसके आगे हैं अमौंट क्या आएगा अमौंट तो वही आ जाना चाहिए और यहां पर हैँए तो यहां पर मालो इसका थाउजन रूपीस का आरा था तो वही अमौंट यहां जाना लिए लग पर दिखेगी वह सब्में रीजन आपको समझाता हूं कि समाउंट पर आएगी और अमाउंट चेंज होगा तो सका एफेक्ट देंगे कैसे सब आपने बात करेंगे यानि जिस दिन को किस अमाउंट पर दिखाओगे इसको आपको किस अमांट पर दिखाना है तो हमेशा आपके पास पहले से बिजनस में थी हमेशा तो उनका हमेशा कैरिंग आपके पास अवेलेबल होगा अब यहां पर यहां पर याज करो जो इंडिया जितना हम उससे रिकवर कर सकें अभी रिवाइस कर आपको तो अब यह पैसा कितना रिकवर कर सकते हो यह बेच के जो पैसा आएगा पॉइंडिया इंडिया इंडिया करते से क्योंकि आप वहां सोचते थे कि अगर बिजनस में यूज ले तो यहमांट और बेचे तो करते हैं कि यहां पर टॉइलएं लेना ही नहीं वेल्उ इन्यूज हो इनी इसकती बेच के पैसा मिलेगा तो फेर वैल्यू लाउट कि ऊंप्रेच के लो कर लो क्या दिखाना है बेच के पता चला चला ने एंडिया टी तौन नाइंटी साट पर दिखा रहे हैं यह नहीं त 10,000 डुपीस का लोस टैंटाउजएट के साट करेंगी इंपेर्मेंट लॉस कोन सा वाला तो आप इसके आगे लिख दोगे इंपेर्मेंट लोस यहすपर इंडियस फंटी सिस नहीं होगी कि वहां को सीमपल है तो पस वह एंट्र ओगी इंपेरमेंट लॉग करते हो अगे पेचने पर कितना पैसा मिलेगा नेट्स यह आप यहां पर बूलोगे फियर वेल्यु लेस्ट कॉस्ट फेर्लिव निकालोगे उसमें से लेट्स कॉस्ट उस पर दिखा दोगे तो इस पर वही प्रॉविजन लगरे हैं बस लॉजिक के लिए हर जगह से प्रिंसीपल हर जगे से में सिंपल सी अकाउंटिंग है बस ही यह है यही मैंने नट डाउन किया इनिशल मेजर्मेंट आपकार्ण करेंगे लोगे लेटी था था यहनी आप मेजर करोगे लोगर 80,000 पे यह ने सब्सक्राइब कोई बढ़ाने के बाद तो करी नहीं सकते हैं इसके बाद कुछ पॉइंट्स आपको इसमें ध्यान रखने हैं जैसे आपने किसी असेट को क्लासीफइब कर दिया एज हैड्स उस दिन के बाद से असेट पर डेप्रिशेश कर लगना इमेडिटल सब्सक्राइब कर दो दोगो तो डेप्रिशेशन और अमोटाइजेशन अब लगना इम्मीडेटली स्टॉप हो जाएगा क्यों क्यों कि अब बिजनस नहीं हो नहीं हो तो किस बात का depreciation जैसे हैं फोर सेल के लिए रख दे तो किसी भी असेट को उसका depreciation amortization उसी दिन से लगाना बंद कर देना है पहले जो लगा लिया वो लगा लिया क्योंकि पहले तो वह यूज में आई रही थी ना अब आगे से नहीं लगेगा बस आगे से आपको depreciation amortization लगाना बंद कर देना है इसके बाद next point disposal group के case में कैसे करोगे तो देखो आप एक तरीके से index 36 समझो single individual asset का impairment यानि यहाँ पर non current asset individual help for sale और cg.u का impairment उसे disposal ग्रूप समझो डिस्पोजल ग्रूप help for sale को cg.u की तरह समझो ग्रूप of assets लाइबलीटी देना जिसे वहाँ पर ग्रूप of assets था cg.u एक तरीके से तो वही चीज़ है उसी तरीके से होगा इंपेर्मेंट लोस आएगा डिस्पोजल ग्रूप का वह कौन भी यह करेगा डिस्पोजल ग्रूप में जो इसकॉप दिन नौन करण्ट असेट है कि अवल उनमें बाटना है भाई liabilities है उनमें बटना ही नहीं चाहिए वो इस इंडियस में कवर होती नहीं याफिक कोई इंटेंट असेट या फाइनिशल असेट उस पर भी इंडियस फंजुल नहीं लगता हूं पर भी नहीं बाटना यानि जो इन वाली याद अखना पीपी इंटेंजिवल असेट इंवेश्मेंट प्रपर्टी और गुडविल इन चारों में आपको बाटना है कैसे बाटोग यानि पीपी इंटेंजिवल असेट और इंवेश्मेंट प्रपर्टी उनके केरिंग अमांट के रिशन में इसमें ज्यादा कुछ होता नहीं है इसलिए ही अपने डिसकस करके कंप्लीट कर दिया ठीक है एक यह पॉइंट कंप्लीट हो गया एक लास्ट नोट है इसमें लेकिन अगर उसकी बुक्स में नॉन करेंट असेट हैट फोर सेल आ रही है ना उसे आप टेक ओवर करो फेर वेल्यू लेस्ट कॉस्टू सेल एवील सीट पे यह इंडियस वंजिरो थी में भी मैंने लिखवा है बस वही पॉइंट मैंने यहां पर वापस मेंशन किया क्यो बस यह ध्यान दखना होता है इंडियस वंजिरो थी में भी अपनिस का पूरा लॉजिक डिसकस किया हुआ है अब आज यह सब्सेक्वेंट में इनिशली आपने असेट को क्लासिफाई कर दिया है एक पर्टिकुलर अमांट पर दिखा दिया इंपेर्मेंट लॉस एस पर इ यहीं 20,000 का इंपेर्मेंट लॉज बुक हो गया फिर आया ये रेंड बैलेंशीट डेट बैलेंशीट डेट है और उस दिन तक वो असेट बिकीनी तो हम वापक वो क्राइटिरिया सोच लेंगे अभी भी सेल हाइली प्रॉबेबल है क्या विदिन वन ये वाला तो अभी भ यहीं तो आप सब्सक्राइटली वापस कंपेर करोगे आप करिंग अमांट और फेर वेल्यू लेस्ट कॉश्ट तो सेल करिंग अर्ट इस सेनरियो में तो कोई दिक्कत नहीं अब मैं बैलेंशीट डेट का एक अल्टरनेटिव सेनरियो और दे रहा हूं इन पहली बार में लेकिन फेर वेल्यू लेकिन लेकिन फेर वेल्यू लेकिन अपके बार कर पाएंगा अब लग ज्यादा रिकावर करेंगे तो पहले इंपेर्मेंट लॉस करने की बात आगी तो रिवर्स कर सकते हैं कितना रिवर्स हो सकता है एक पैले मैंने ट वुटर्फ बुक यादा तो इससे ज्यादा रिवर्स मथ कर देना वन वह गेंड रिकॉर्ड करना हो गया तो आप 20 अब इसमें एक स्पेशल पोईんट ओर वो ध्यांद से सउनो मैक्षिमम आपकितना रिंपेर्वे सकते हो जो पहले केल्ठнов नेरबर्या प्द hardly sesं अगर पहले ऐसा इन्डेट श्राइब आपने तो यहीं कर देंगे अपने तो जब मैक्सिमम देखोगे ना तो उसमें इंपेर्मेंट लॉस पहले कितना बुक क्या हुआ है वो देखो इंडियस 105 का 20 था होगे मां अज्यूम करते हैं कि इंडियस 36 के अकॉर्डिंग जब बिजनस में यूज आ रही थी था हम आमने इंपेर्मेंट लॉस बुक किया थ अपस इंपेर्मेंट लॉस फिर वैल्लेस को अश्टू सेल बढ़ गई है तो आप इंपेर्मेंट लॉस का रिवर्सल करोगे मैक्सिमम रिवर्सल कितना हो सकता है अप्टू अमांट आफ टोटल इंपेर्मेंट लॉस जो कि आपने अर्लियर रिकगनाइस किया था एस पर पॉइज आपना को था इंपेर्मेंट लॉस फिर वैल्लेस को सेल सेवन्टी फाइफ दो गई तो आज की जिन करिंग अमांट गेंटि मेंट तो जैवंट निया ने को ओर बुक हो गया एक और एकजांपल वही फर्स्ट वाले के इंटेन इंवेन्टिविटी में थाक्तिस् यानि बढ़ गई केरिंग अमाउंट आज 80,000 फिर वेल्य लेस कॉस्ट तो साल बन लेक 10,000 यानि रिवर्सल आपको दिखाई देरे 30,000 पर आप कितना रिवर्स कर सकते हैं जितना पिछे आपने रिकॉर्ड किया था उतना आप मैक्सिमम कर पाओगे तो आपने इस तो 20,000 का इस पर इंडेश रिकॉर्ड किया था और 20,000 का जो इंडेश 105 का आपने रिकॉर्ड किया था यहीं पॉइंट था आप इंडेश रिवर्स कर सकते हो तो नया के दिन का के अमाउंट इसमें नॉट लिखा था मैनेश में डिस्पोजल गृट कैसे ऊगा रिवर्सल होता तो सेमवैसे डिस्पोजल के हुर्ण काला तो श्राव मैं करी नहीं सकते तो बाकी बाग्ति वह इसका अपने पहले इंपेर्मेंट बुक किया था आप उनके के आपने पहले इंपेर्मेंट लो जो बुक किया था उन आसेट्स में केरिंग अमांट के रिवर्स कर देना सेम सीजु वाला कंश्यप्ट लगता है कुछ इसमें डीटेल में आपको पढ़ने की जुरुत नहीं है यह आपका पॉइंट टॉपिक कम्प्लीट हो गया जिसको इसमें क्वेशन बनता है जंदली जो आपको क्वेशन में अपने क्लास में रेगुलर वैच में किया हुआ है अगर आप क्या नोन करन्ट सेट इसको आपने हैड फोर सेल दिखाये था वह फ्यूचर में जाके बदल ले तो कि अब याद इसको नहीं बेचना एक्जांपल के लिए समझे फर्स्ट चैनुरी टॉटाओड़र नगो एक साल पूरा हुआ उस दिन वो पीपी बिक नहीं पाई अब मैंने चेक किया वापस से चेक करूंगा कि मीडियर सेल की कंडिशन में हाईली प्रॉबे या फिर मान लो किसी दिन इस दिन मेरे मन में आई क्राइटेरिया तो मिट कर यह पर मैं सोच रहा हूं याद आप इसको बेचेंगे नहीं अपने पास ही रखेंगे मैंने अपना मूड बदल लिया प्लान चेंज कर लिया तो ऐसे कि में आप इसे नॉर्मल असेट की के करना चाहता है तो आज की दिन करना पड़ेगा अगर इसे को कभी हैट फोर सिल क्लासिफाई किया नहीं होता तो क्या कर दिखाना पड़ेगा आजकी दिन आप इससे असेट को कि समां पे दिखाऊ ऊग्या नर्मल असेट के अंदर अगेर इससे असेट को कभी हैट फो तक बिound क्लासिफाई के आ नहीं होता तो इसका आजरौ के जिन क्या केरीं वाढ़ेगा आ रहा हो बुक्स में आज की दिना सब्सक्राइब क्लासिफाइब और लॉंगर मीट नहीं करता है तो एंटी को सीज कर देना चाहिए उसे क्लासिफाइब करने से नॉर्मल असेट की तरह दिखाना चाहिए इस डेट पर आप इस असेट को किस अमौन पर दिखाओगे कर दो यहीं अमांट आ रहा होता इस पर दिखाएंगे जो भी डिफ्रेंस होगा आज की दिन बुक्स में जो अमांट और जिस पर दिखाना होता है जो अपने बेंगार में कर रक है हांग एब अब प्रेजिए आप आपंड री मल्से घ्लाट्र साक הז को कैसे प्रेजेंट करना है वो तो अल्रैडी मैंने बताई दिया सेप्रेट लाइन आइटम और डिटेल में यहां बात कर लेंगे डिसकंटिनुड ऑपरेशन में कुछ एक्ष्णा डिस्क्लोजर देने होते हैं इंडिया तिसी वज़े से उसकी बात करता है वह आपको बता बस कंप्लीट हो जाएगा टॉपिक शबसे बहले नौन करेंट असेट हैट फोर सेल को सब्सेपरेट लाइन आइटम की तरह प्रेजेंट करना पड़ेगा बैलेंशिट में मैंने आपको बताये था ना कि बैलेंस शीट में आपको नोन करांट असेट कर अदिए अलग इनको अलग आइटम दिखाऊगे आप असेट साइड में असेट क्लछिफाइड इस से बीसेल इनको लाइबलीटी जाण लिए दिखाना है अधर लाइबलिटी से बैलेंशीट में आप असेट लाइबलिटी लोडिस्पोजल ग्रूप को नेट करके नहीं दिखा सकते हैं कि असेट सो लिए टीज को नेट कर दूर एक सिंगल लाइन आटम करके दिखा दू वह अलाउनी है तो यह होगा इन दोनों क सेपरेटली प्रेजेंट करोगे अधर लाइबलीटी से अब इसकन्टीनुड प्रेशन को आप सेट आफ करके आफ्सेट करके नहीं दिखा सकते तो यह तीन चीज़ तो बिल्कुल सेव हैं अब देखिए दिसकन्टीनूर ऑप्रेशन में दो पॉइंट और ध्यान रखनें सिंपल से हैं कुछ स्पेशलिस में है नहीं आपको डिस्कंटीनूर ऑप्रेशन का पोस्टेक्स प्रॉफित लोज सेपरेटली डिस्क्लोज करना पड़ेगा इस स्टेट्मेंट ऑफ प्रॉफित लोज से अलग सिंगल अमाउंट मैंने शेड्यूल 3 जब पढ़ा है तना आप इसके अलावा ऐसा जिसको हमने डिस्कंटीनू कर दिया है या हैड फोर सेल क्लासिफाइग कर दिया तो उसका भी दूरिंग कोई प्रॉफित लोस आया होगा ना उसको आपको अलग से कैलकुलेट करना है ठीक है अलग से एकसे शीट पर कैलकुलेट करो और नेट अदर डिसकंटीनूर्ड प्रॉफित लोस एक सिंगल लाइन आइटम अलग से कैलकुलेट करके दिखाना है इसका सेपरेटली प्लेट में दिखाया हुआ भी आपको क्लास में रैफर भी करवाया आपको ठीक है यह इसलिए किया जाता है ताकि यूजर्स इंफोर्मेशन कर प्रॉफित लोस आप अलग दिखा रहे हो तो इसका इप्स करना पड़ेगा यह इंडेस था तरी बोलता है इंडेस 33 में डिटेल में डिसक्रशन करते हैं कि रॉपित लोस आपने अलग से करकूलेट किया तो इसका एप्स अलग से दिखाऊ और इसकंटीनूर्ड और से पर शेयर रणिंग कितनी हुई जो आगे नहीं होने वाली पर शेयर किया नहीं इस वचे से इसको सेपरेटली डिस्क्लोस किया जाता है डिटेल में अपन इंडियस 33 मिस पर बात करते हैं यह था आपका पूरा इंडियस 205 छोटा सा इंडियस था एक्जाम के लिए कोई रे सारे स्टेप्स कवर करते हैं जिनसे आपको माक्स भी फुल मिलेंगे एक्जाम में भी लिखना है और आपके रिवीजन में भी वही एल्प करेंगे तो उससे रिवाइस करना फटाफट से कंप्लीट हो जाए इंडियस कोई टाइम नहीं लगेगा जो डाइरेक्टली से करन क्लास नहीं देखें तो वह लोग वीडियो सुने के बाद नोट्स पढ़ना और खुछ से स्टेप्स लगा के सॉलूशन करना कुरिशन पढ़के और फिर आंस्फर मैच करना कुरिशन में से डाइरेक्टली अगर आपने कुरिशन में का आंस्फर देखा तो कुछ नहीं हो बाद आपको पूछने का प्रोसेजर यह फोलो करना है जो मैं आपको हमेशा बोलता हूं पहले वीडियो तुनों फिर नोट्स पढ़ो और फिक्वेशन में के क्वेशन आपको एक लास वाले सॉलूशन गो थ्रू करो उसके बाद आपको डाउट आता है तो फिर आप है तो जरूर से बताईएगा आज के लिए वस इतना ही थैंक्यू सो मच रादे रादे